सबसे पहले मैं आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू दे देता हूँ कहानी का, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए। उसके बाद हम act 1 scene 1 शुरू करेंगे। देखिए, कहानी में एक करेक्टर है Prospero. पूरा drama इसी के आसपास घूमेगा। 12 साल पहले क्या हुआ था, Prospero ड्यूक हुआ करता था मिलान का। मिलान इटली में एक जगह का नाम है। तो मिलान का राजा था Prospero 12 साल पहले। लेकिन Prospero का एक भाई है एंटोनियो। एंटोनियो ने क्या करा, एंटोनियो ने Prospero को धोखा दे दिया और धोखे से Prospero को राजा की गद्दी से हटा दिया और ख़ुद मिलान का ड्यूक बन गया। बात आ रही है समझ में? एंटोनियो और Prospero दोनों भाई थे, लेकिन एंटोनियो ने Prospero को धोखा दे दिया था और ख़ुद राजा बन गया था। इस बात को 12 साल बीत जाते हैं और Prospero अपनी जान बचाकर अपनी छोटी सी बेटी के साथ में एक आइलैंड में आ जाता है। उस आइलैंड में आकर Prospero जादू की किताबें सीखता है, जादूगर बन जाता है बहुत बड़ा। और आइलैंड में वो बदले की आग में जल रहा होता है, उसे बदला चाहिए, revenge चाहिए अपने भाई एंटोनियो से। अब एक दिन क्या होता है, सालों के बाद ना एंटोनियो का पानी का जहाज़ जा रहा होता है उस आइलैंड के पास में से, जहाँ पर Prospero रुका हुआ है ना, जहाँ पे Prospero ने अपना घर बनाया था, उसके पास से एंटोनियो का जहाज़ जा रहा होता है। Prospero अपनी जादू की शक्तियों से पूरे समुंदर में तूफान ले आता है और एंटोनियो के पानी के जहाज़ को उलट-पुलट कर देता है पूरा। इसी वजह से इस drama का नाम भी the tempest रखा गया है। Tempest का मतलब होता है तूफान। तो अब कहानी में आगे क्या होगा, क्या Prospero एंटोनियो से बदला ले पाएगा या नहीं ले पाएगा, ये हमें कहानी के आगे पता लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं the Tempest act 1 scene 1। रात का टाइम होता है और चारों तरफ अंधेरा होता है और एंटोनियो का पानी का जहाज़ जा रहा होता है समुंदर में। एकदम से समुंदर में तूफान आता है और जहाज़ इधर-उधर हिलने लगता है। जहाज़ में बैठे सभी लोग घबरा जाते हैं और ये तूफान Prospero अपने जादू से लेकर आया है। Prospero अपने भाई एंटोनियो को मज़ा चखाना चाहता है। एंटोनियो के साथ जहाज़ में अलोंसो भी है। अलोंसो नेपल्स का राजा है। नेपल्स भी इटली में एक सिटी का नाम है और एंटोनियो ने अलोंसो की मदद से Prospero को धोखा दिया था। अलोंसो की मदद से एंटोनियो ने Prospero को गद्दी पर से उतारा था। अलोंसो और एंटोनियो बहुत अच्छे दोस्त हैं। इनके जहाज़ में सेबेस्टियन नाम का एक करेक्टर भी होता है। सेबेस्टियन अलोंसो का भाई है और अलोंसो का बेटा फर्डिनेंड भी जहाज़ में होता है। ठीक है, अलोंसो नेपल्स का राजा है तो वो अकेले नहीं चलता, अपने साथ पूरा काफिला लेके चलता है।
अलोंसो का भाई है सेबेस्टियन और अलोंसो का बेटा है फर्डिनेंट। और क्योंकि अलोंसो एक राजा है तो उसके साथ में एक काउंसलर भी रहता है जिसका नाम है गोंजालो। गोंजालो एक बूढ़ा आदमी है लेकिन सच बोलता है हमेशा, बहुत ऑनेस्ट मैन है, बहुत अच्छा आदमी है। और एक करेक्टर है बोट्सवैन। बोट्सवैन कहते हैं जहाज़ के ऑफिसर इंचार्ज को, जो जहाज़ को पूरा हैंडल करता है ना, मैरिनर्स को बताता है कि तुम ऐसे काम करो, ये काम करो, इधर शिप मोड़ो, इधर से पर्दा हटाओ, इधर से पर्दा गिराओ, तो ये सारा काम बोट्सवैन मैनेज करता है। बोट्सवैन बहुत ही बहादुर है और वो तूफ़ान को देखकर घबराता नहीं है, बल्कि सभी लोगों को मोटिवेट करता है कि हम इस तूफ़ान को पार कर लेंगे, घबराओ मत। ठीक है, पानी के जहाज़ में अलोंसो है, उसका भाई सेबेस्टियन है, अलोंसो का बेटा फर्डिनेंड है, अलोंसो का काउंसलर गोंजालो है और एंटोनियो और बोट्सवैन भी होते हैं। तो एकदम से तूफ़ान आ गया है, बिजली कड़क रही है बहुत ज़्यादा, और बोट्सवैन मैरिनर्स को बुलाता है और कहता है कि सभी लोग अलर्ट हो जाओ, तूफ़ान आ गया है, तैयार हो जाओ सभी लोग, बिल्कुल मत डरो दोस्तों, हौसला रखो, जो होगा देखा जाएगा, लेकिन हम लोग पूरी हिम्मत से लड़ेंगे, हार नहीं मानेंगे। अलोंसो कहता है बहुत अच्छे बोट्सवैन, बहुत अच्छा काम कर रहे हो तुम। बोट्सवैन कहता है कि मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि नीचे अपने कैबिन में चले जाओ, यहाँ पर खड़े होकर मुझे काम करने दो, अपना अच्छे से काम करने दो, अपने कैबिन में जाओ और आराम से चुपचाप बैठो। एंटोनियो पूछता है बोट्सवैन वैसे तुम्हारा मास्टर कहाँ पर है? बोट्सवैन कहता है तुम्हारे बात समझ में नहीं आ रही, तुम डिस्टर्ब क्यों कर रहे हो मुझे, अपने कैबिन में जाओ नीचे, वैसे इतनी सारी मुसीबत है हमारे ऊपर और हमारी मुसीबत मत बढ़ाओ। गोंजालो कहता है कि क्या हुआ, क्यों लड़ रहे हो, थोड़ी शांति रखो। बोट्सवैन कहता है कि इतना बड़ा तूफान आ गया है और तुम शांति की बात कर रहे हो, ये तूफान ये नहीं देखेगा कि हमारे साथ कौन बैठा हुआ है, राजा बैठा हुआ है, कौन बैठा हुआ है, ये नहीं देखेगा। अलोंसो मैंने आपको बताया था कि राजा है नेपल्स का, तो बोट्सवैन कहता है कि तूफान ये नहीं देखेगा कि हमारे जहाज़ में कौन राजा है, कौन कितना बड़ा इंसान बैठा हुआ है, वो तो सबको बर्बाद कर देगा। जाओ अपने कैबिन में जाओ और चुपचाप आराम से बैठो जाकर, मुझे परेशान मत करो। गोंजालो कहता है ठीक है मैं जा रहा हूँ, लेकिन एक बात याद रखना कि शिप में बहुत बड़े बड़े लोग बैठे हुए हैं, राजा बैठा हुआ है नेपल्स का, ध्यान से शिप्स को बचा लो, बहुत तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारी है। बोट्समैन कहता है कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन राजा है और कौन बड़े बड़े लोग जहाज़ में बैठे हुए हैं, मुझे तो अपने आप से मतलब है, मैं सिर्फ अपने आप से प्यार करता हूँ। सबसे पहले तो मैं अपने आप को बचाऊंगा, ख़ुद को बचाऊंगा, और तुम मुझे इतनी बड़ी बड़ी एडवाइस दे रहे हो, अगर ख़ुद के कुछ बस का है ना तो इस तूफ़ान को रोक कर दिखाओ, इस तूफ़ान से कहो कि ये रुक जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो फिर हम लोग भी चुपचाप बैठ जाएंगे, कोई मेहनत नहीं करेंगे, कोई चिंता की ज़रूरत नहीं है। बातें बनाना बहुत आसान होता है गोंजालो, और अगर तुम इस तूफ़ान को नहीं रोक सकते हो, अगर तुम्हारी नहीं चलती तो पहली फुर्सत में जाओ, नीचे जाओ और ज़्यादा ज्ञान मत बांटो मुझे मुझे अपना काम करने दो। अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी होगी तो तुम बच जाओगे। इसके बाद सभी लोग नीचे कैबिन में चले जाते हैं। बोट्समैन ना थोड़ा सा गुस्से वाला आदमी है और उसके अंदर हौसला भी बहुत ज़्यादा है। गोंजालो कहता है कि मुझे बोट्समैन के ऊपर बहुत ज़्यादा यकीन है और मुझे पता है कि वो डूब कर तो नहीं मरेगा, फांसी लगने से ज़रूर मरेगा बाद में, लेकिन डूब कर नहीं मरेगा। मतलब कहना चाह रहा है कि बोट्समैन की मौत किसी और वजह से होगी। बोट्समैन आज पानी के जहाज़ डूबने की वजह से नहीं मरने वाला। बोट्समैन खूब चिल्ला चिल्ला कर मैरिनर्स को कमांड दे रहा होता है, रस्सी खींचो, इधर घूमो, ये घुमाओ, वो घुमाओ, जहाज़ ऐसे करो, वैसे करो। इसी दौरान एंटोनियो, अलोंसो और बाकी सभी लोग नीचे कैबिन में से ना चीखने चिल्लाने लगते हैं। बोट्समैन कहता है कि ये लोग इतना चिल्ला रहे हैं नीचे बैठकर, इतना शोर तो तूफान का नहीं हो रहा जितना शोर ये लोग मचा रहे हैं। थोड़ी देर बाद क्या होता है, सेबेस्टियन, एंटोनियो और गोंजालो तीनों लोग दोबारा से ऊपर आ जाते हैं। बोट्समैन कहता है, फिर आ गए तुम लोग, अब क्या करने आए हो यहाँ पर? एक काम करता हूँ भैया, मैं अपना सारा काम छोड़ देता हूँ। तुम लोगों ने जब डिसाइड कर ही लिया है कि तुम्हें डूब कर मरना है तो मैं अपना काम छोड़ देता हूँ, मैं क्यों फालतू में मेहनत करूँ। सेबेस्टियन बोट्समैन के इस एटीट्यूड को देखकर ना गालियाँ बकने लगता है। बोट्समैन कहता है, अच्छा बहुत बड़बड़ कर रहा है, एक काम कर, तू कर ले मेरा काम आकर। एंटोनियो कहता है, सुनो बोट्समैन, ज़्यादा आवाज़ ऊंची मत करो, ज़्यादा चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है, तुम किसी काम के नहीं हो, ऐसा लगता है कि हमसे ज़्यादा तो तुम डरे हुए हो। गोंजालो कहता है कि हालात चाहे कैसे भी हों, जहाज़ कितना ही डैमेज क्यों ना हो जाए, तूफान चाहे कितना ही बढ़ क्यों ना जाए, मुझे बोट्समैन के ऊपर पूरा यकीन है, यह हमें बचा लेगा। गोंजालो को पता नहीं क्यों इतना यकीन है बोट्समैन के ऊपर। दोस्तों, बोट्समैन ने इन लोगों की बातें सुननी बंद कर दी हैं। उसे लगता है कि ये लोग फालतू की बकवास कर रहे हैं, मैं अपने काम पर ध्यान देता हूँ। बोट्समैन अपने मैरिनर्स को कमांड देने लगता है, ऐसे करो, वैसे करो, ये करो, वो करो। दोस्तों, सभी मैरिनर्स की हिम्मत टूट चुकी है, उन लोगों ने हार मान ली है और वो कंधे झुकाकर बोट्समैन के पास में आते हैं और कहते हैं कि सब कुछ ख़त्म हो गया है, बर्बाद हो गया है, अब तो बस दुआ ही कर सकते हैं हम लोग। बोट्समैन कहता है, क्या कह रहे हो, क्या हम लोग मर जाएंगे? गोंजालो कहता है कि राजा अलोंसो और राजकुमार फर्डिनेंड दोनों दुआएं मांग रहे हैं, हम लोग एक काम करते हैं, उनके साथ में बैठकर दुआएं मांगते हैं, हमें भी दुआएं मांगनी चाहिए। सेबेस्टियन कहता है कि यार मेरा तो दिमाग ख़राब हो रहा है, दिमाग ख़राब हो चुका है, तुम लोग जाओ। एंटोनियो कहता है कि ये सब इन शराबी मैरिनर्स और इस बोट्समैन की वजह से हुआ है, इन्हें जहाज़ चलाना ही नहीं आता है, शराब पीकर जहाज़ चला रहे हैं तो जहाज़ कैसे बचेगा।
कमबख्त कहीं के। हम मर जाएंगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इन्हें दस बार डूब कर मरना चाहिए। मतलब इनकी वजह से जहाज़ डूबेगा तो इन्हें ज़्यादा तकलीफ़ होनी चाहिए मरने में, ये कहता है एंटोनियो। गोंजालो कहता है कि मुझे अभी भी अभी भी भरोसा है मुझे कि बोट्समैन हमें बचा लेगा। तूफ़ान और तेज़ बढ़ जाता है और चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगती हैं। सब जगह लोग रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं कि ए खुदा रहम, ए खुदा रहम, अब तो हम दुनिया से जा रहे हैं, अलविदा मेरी वाइफ, अलविदा मेरे बच्चों। वहाँ पर इनकी फैमिली नहीं होती, बीवी बच्चे नहीं होते, तो अपनी वाइफ और बच्चों को याद कर रहे होते हैं कि अलविदा मेरी वाइफ, अलविदा मेरे बच्चों। एंटोनियो कहता है चलो ठीक है, वक्त आ गया है मरने का, चलो राजा के साथ तो मरेंगे कम से कम डूब कर। गोंजालो कहता है कि चारों तरफ पानी ही पानी दिखाई दे रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करें। एक छोटी सी ज़मीन के टुकड़े के लिए मैं सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। किसी भी तरह मुझे बस एक छोटा सा ज़मीन का टुकड़ा मिल जाए और मेरी जान बच जाए। मरना तो एक दिन है, लेकिन शायद मेरी किस्मत में यही लिखा हुआ था। लेकिन काश मेरी मौत पानी में नहीं होती, ज़मीन पर होती। एक ज़मीन का टुकड़ा मिल जाता मुझे मरने के लिए। दोस्तों scene 1 में हमने देखा था कि बहुत तेज़ तूफ़ान आया था पानी में और सभी लोग बहुत परेशान हो गए थे। तो Prospero की बेटी Miranda उस तूफ़ान को देख रही होती है। Miranda अपने फादर Prospero के पास में आती है और उनसे रिक्वेस्ट करती है कि अगर ये तूफ़ान आपके जादू से आया है तो फिर आप इस तूफ़ान को रोक दें। Miranda कहती है कि जहाज़ में लोगों को बहुत तकलीफ़ हो रही होगी तूफ़ान की वजह से, और उन लोगों की तकलीफ़ देखकर मुझे भी तकलीफ़ हो रही है। काफ़ी अच्छे लोग थे उस जहाज़ में, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि अब उन सभी में से कोई भी बचा होगा। मुझे लगता है कि सभी लोग मर चुके होंगे इतने बड़े तूफ़ान में। फादर, मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है ये सब देखकर, और अगर मेरे पास कोई पावर होती तो मैं इस पूरे समुंदर को अर्थ के अंदर कर देती, मतलब पूरे समुंदर के पानी को खुश्क कर देती, ख़त्म कर देती, ताकि वो तूफ़ान रुक जाता और लोगों की जान बच जाती। Prospero कहता है शांत हो जाओ बेटा, इतना ज़्यादा टेंशन मत लो, इस तूफ़ान से कोई ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है बेटा, मैंने उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया है, ये सब मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूँ मेरी बच्ची। तुम्हें अभी पता ही नहीं है कि मैंने ये सब क्यों किया है, तुम मुझे अभी नहीं जानती हो। तुम्हें लगता है कि मैं एक गरीब बूढ़ा आदमी हूँ जिसे सिर्फ जादू करना आता है, लेकिन ये सच्चाई नहीं है। और तुम्हें भी अपने बारे में नहीं पता है, तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारा ब्लड रॉयल है, तुम्हें अपनी और मेरी रियलिटी के बारे में कुछ नहीं पता है। Miranda कहती है क्या बात कर रहे हैं आप, ऐसा क्या है जो मुझे नहीं पता?
Prospero कहता है कि अब टाइम आ चुका है कि मैं तुम्हें सच्चाई बताऊं। मुझे अपना हाथ दो बेटा। इसके बाद Prospero अपने जादू के कपड़े उतारता है। जादूगर अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, इनके ब्लैक कलर के कपड़े होते हैं। तो Prospero अपने मैजिक गारमेंट्स को उतारता है और कहता है कि तुम्हें इतना दहशत का scene जो दिखाई दे रहा है, तूफान आ गया, जहाज़ हिल गया, लोग मर गए, जो तुम सोच रही हो बर्बादी का, वैसा कुछ भी नहीं हुआ। रियलिटी में किसी को भी कोई नुकसान नहीं हुआ है। हाँ, तूफान आया है, लेकिन किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है उस तूफान की वजह से। अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं कौन हूँ, अपने बारे में बताता हूँ। Miranda कहती है हाँ फादर, आपने कई बार बताने की कोशिश करी तो है, लेकिन पता नहीं आप क्यों हमेशा रुक जाते हैं, क्यों नहीं बताते। Prospero कहता है हाँ, बताने की कोशिश तो की है मैंने, लेकिन जब टाइम नहीं आया था, लेकिन अब वक्त आ चुका है तुम्हें सच्चाई बताने का। कान खोलकर ध्यान से मेरी बात सुनो। जब हम इस आइलैंड के ऊपर आए थे उससे पहले का वक्त याद है तुम्हें? मुझे लगता नहीं है कि तुम्हें कुछ याद होगा, क्योंकि जब तुम सिर्फ तीन साल की एक छोटी सी बच्ची थी। दोस्तों, जब Prospero बारह साल पहले आइलैंड में आया था, जब Miranda की उम्र तीन साल की थी। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि Miranda की उम्र इस टाइम पंद्रह साल है, क्योंकि Prospero को आए हुए बारह साल हो गए हैं आइलैंड के ऊपर। ठीक है, तो Miranda कहती है अम, हाँ मुझे थोड़ा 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 याद तो है। Prospero कहता है क्या बात कर रही हो, क्या याद है तुम्हें, बताओ बताओ क्या याद है? कोई इंसान, कोई घर, कोई लम्हा, क्या याद है बताओ। Prospero ना बड़ा एक्साइटेड हो जाता है। Miranda कहती है कि मुझे ज़्यादा कुछ याद नहीं है, बस इतना पता है कि मेरी देखभाल चार पांच मेट्स किया करती थीं। Prospero कहता है हाँ, चार पांच से कई ज़्यादा मेट्स तुम्हारा ध्यान रखती थी बेटा, लेकिन मुझे तो बहुत हैरानी है इस बात की कि तुम्हें इतना सब कुछ याद कैसे है, तुम तो बहुत छोटी थी। अच्छा थोड़ा और जोर लगाओ, सोचो तुम्हें और क्या क्या याद है। क्या तुम्हें याद है कि तुम यहाँ पर कैसे आई थी? Miranda कहती है नहीं, इतना कुछ याद नहीं है मुझे। Prospero कहता है कि हमें इस आइलैंड पर आए हुए बारह साल हो गए और बारह साल पहले तुम्हारे फादर ड्यूक हुआ करते थे मिलान शहर के। Miranda सोचती है कि मेरे फादर ड्यूक हुआ करते थे, हम्म, तो क्या आप मेरे फादर नहीं हो क्या? जब आप कह रहे हो कि मेरे फादर बारह साल पहले ड्यूक थे मिलान के, तो आप तो ड्यूक नहीं हो, तो क्या आप मेरे फादर नहीं हो? Prospero कहता है कि बेटा तुम्हारी माँ बहुत अच्छी थी और बहुत वफादार थी, और तुम्हारी माँ ने मुझे बताया था कि तुम ही मेरी बेटी हो और मैं ही तुम्हारा फादर हूँ, और बेटा मैं ही ड्यूक ऑफ मिलान था बारह साल पहले। मिलान का ड्यूक कोई और नहीं था, मैं ही था। Miranda को ये सुनकर शौक लग जाता है और वो कहती है ए खुदा, ऐसा क्या हो गया था हमारी ज़िंदगी में जो हम मिलान छोड़कर यहाँ पर आ गए? कुछ अच्छा हुआ था या कुछ बुरा हुआ था जो हम यहाँ पर आ गए?
Prospero कहता है अच्छा भी हुआ है और बुरा भी हुआ है। बुरा ये हुआ है कि हम ड्यूक नहीं रहे मिलान के, और अच्छा ये हुआ है कि हमारी जान बच गई, हम अभी तक ज़िंदा हैं। मुझे और किसी ने नहीं, बल्कि मेरे ख़ुद के भाई और तुम्हारे अंकल एंटोनियो ने धोखा दिया है और मिलान से मुझे निकाल दिया। मैंने तो उसे दिल से प्यार किया था, तुम्हारे बाद वही तो था मेरा सब कुछ। मुझे उसके ऊपर इतना भरोसा था कि मैंने अपना सारा शहर मिलान उसके भरोसे छोड़ दिया था। पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने भाई एंटोनियो को दे दी थी। और मैंने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि मेरा पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट नहीं था। मुझे पढ़ाई करने में बहुत मज़ा आता था, लेकिन मेरा भाई धोखेबाज निकला। एंटोनियो ने सबसे पहले सीखा कि उसको शहर कैसे चलाना है। जब उसने पूरी पावर अपने हाथों में ले ली, पूरा स्टेट उसके कंट्रोल में आ गया, तब उसने मुझे धोखा दे दिया। Miranda, तुम सुन रही हो ना मेरी बात को? Miranda कहती है अच्छा अच्छा जी मैं सुन रही हूँ आपकी बात। Prospero कहता है कि मैं तो अपनी पढ़ाई में लगा हुआ था, एंटोनियो पर पूरा भरोसा किया था मैंने, लेकिन ये मेरी गलती थी। इसके अलावा एंटोनियो ने मेरा सारा पैसा भी हड़प लिया और फिर एंटोनियो अपने आप को राजा समझने लगा और राजाओं जैसा act करने लगा। Miranda कहती है कि आपकी स्टोरी तो बहुत इंटरेस्टिंग है, इतनी इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनकर तो बहरों को सुनाई देने लग जाए। Prospero कहता है कि मुझे तो लाइब्रेरी के अलावा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, लाइब्रेरी ही मेरे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी। और एंटोनियो चुपके से नेपल्स के राजा अलोंसो के साथ मिल गया। एंटोनियो ने अलोंसो से कहा कि अगर तुम मेरे भाई Prospero को मिलान से भगाने में मेरी मदद करोगे तो मैं तुम्हें पैसा भी दूंगा और मिलान स्टेट तुम्हारे अंडर ही काम करेगा। मिलान हमेशा तुम्हारी मदद के लिए तैयार रहेगा। इस तरह से एंटोनियो अलोंसो से मिल गया। Prospero कभी भी कभी भी अलोंसो के आगे नहीं झुका था, लेकिन एंटोनियो ने Prospero के दुश्मन अलोंसो से हाथ मिला लिया था। Miranda कहती है क्या सच में ऐसा हुआ था? Prospero कहता है बेटा तुम सोचो और मुझे बताओ कि क्या कोई अपने भाई के साथ ऐसा कर सकता है भला? Miranda कहती है कि मैं अपनी दादी को तो बुरा नहीं कह सकती हूँ, लेकिन हाँ कई बार क्या होता है कि एक अच्छी कोख भी ख़राब बच्चे को जन्म दे देती है। Miranda क्या कहती है कि फादर मैं आपकी मदर को कुछ नहीं कह सकती, अपनी दादी को कुछ नहीं कह सकती, वो बहुत अच्छी होंगी, लेकिन उनके अच्छा होने के बाद भी उन्होंने ख़राब बच्चे को जन्म दिया। Prospero कहता है कि नेपल्स का राजा अलोंसो मेरा दुश्मन था, लेकिन मेरे भाई के साथ मिलकर उसने मुझ पर अटैक कर दिया। मेरे भाई ने रात के अंधेरे में मिलान के दरवाजे खोल दिए और किंग ऑफ नेपल्स अलोंसो अपनी पूरी सेना के साथ में हमारे स्टेट में घुस गया और फिर हमारे स्टेट पर कब्जा हो गया। इसके बाद मुझे मिलान से बाहर निकाल दिया गया।
Miranda कहती है कि उस टाइम पता नहीं मेरा क्या हाल हुआ होगा, मैं कैसे रोई होंगी उस टाइम पर आपकी हालत देखकर। मुझे तो याद भी नहीं कि उस टाइम मुझे कितनी तकलीफ़ हुई होगी ये सब देखकर। हम पर जो बीती है, जो तकलीफ़ें हमें हुई हैं, उसे याद करके मैं अब दोबारा से रोऊँगी। Prospero कहता है अभी थोड़ा और सुनो, थोड़ा और सुनो क्या क्या हुआ था। पहले पूरी कहानी सुनो, उसके बाद मैं तुम्हें बताऊंगा कि मैंने ये बातें तुम्हें क्यों बताई हैं। Miranda कहती है कि अम, एक सवाल है मेरे माइंड में, एक सवाल आ रहा है मुझे। जब अलोंसो ने मिलान पर कब्जा कर लिया था तो फिर हमें जान से क्यों नहीं मारा? Prospero कहता है बहुत अच्छा सवाल किया है बेटा तुमने। मेरी प्रजा मुझसे बहुत प्यार करती थी और अगर एंटोनियो मुझे जान से मार देता तो फिर मिलान के लोग भड़क जाते, एंटोनियो को ज़िंदा नहीं रहने देते। मिलान के लोग मुझसे इतना प्यार करते थे, अगर एंटोनियो मुझे नुकसान पहुंचाता तो सभी लोग एंटोनियो के ख़िलाफ़ हो जाते। इन लोगों ने क्या करा, एक छोटी सी बोट में मुझे और तुम्हें बिठा दिया और फिर तूफ़ानी अंधेरी रात में समुंदर के हवाले कर दिया। बोट की कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी और उसमें और भी नहीं था। और कुछ इस तरह का होता है, इसकी मदद से ना आप बोट को आगे करते हो। तो कहता है कि कंडीशन बहुत ख़राब थी बोट की और और भी नहीं था। Miranda कहती है कि जब हम बोट में बैठे होंगे तो मैं तो आपके लिए बहुत बड़ी मुसीबत बन चुकी होंगी, क्योंकि आपको मेरी फ़िक्र सता रही होगी, मैं आपके लिए एक बोझ बन चुकी होंगी। Prospero कहता है नहीं नहीं मेरी बच्ची, तुम्हें देखकर तो मुझे हौसला मिला था, तुम्हारी मुस्कुराहट को देखकर मुझे जीने की तमन्ना हुई थी, तुम्हें देखकर मेरे अंदर जोश आया लड़ने का, ज़िंदा रहने का। Miranda कहती है कि हम इस आइलैंड पर पहुँचे कैसे? Prospero कहता है कि खुदा के करम से और एक इंसान गोंजेलो की दुआ से हम ज़िंदा इस आइलैंड तक पहुँच गए। गोंजेलो याद है ना आपको, scene 1 में मैंने आपको बताया था, अलोंसो का काउंसलर है। तो गोंजेलो को ये काम सौंपा गया था कि तुम Prospero और उसकी बेटी को बोट में छोड़कर आओ। और गोंजेलो ने क्या करा, Prospero की मदद कर दी थी। उसने कुछ कपड़े रख दिए थे, कुछ खाने का सामान रख दिया था बोट में, कुछ ज़रूरत की चीज़ें रख दी थीं, और जिन किताबों को मैं पढ़ता था उन किताबों को गोंजेलो ने रख दिया था बोट में। वही किताबें थीं जिन्हें पढ़कर Prospero इतना बड़ा जादूगर बन गया था और इतना पावरफुल बन गया। Prospero कहता है कि वो किताबें इतनी इम्पॉर्टेंट थी, इतनी इम्पॉर्टेंट थी कि उन किताबों के लिए मैं अपने पूरे शासन को छोड़ सकता था। Miranda कहती है कि मुझे उस इंसान को देखना है, इसने हमारी इतनी मदद करी है, हमें देखना है कि ये इंसान कौन है। Prospero कहता है कि चलो ठीक है, हम इस आइलैंड के ऊपर आ गए क्योंकि मैंने तुम्हारी बहुत ही अच्छी परवरिश करी है, तुम्हें बहुत अच्छा पढ़ाया लिखाया है, क्योंकि राजकुमारियाँ क्या होती हैं, ज़्यादातर पढ़ाई लिखाई नहीं करती, उनकी डिस्ट्रैक्शंस बहुत ज़्यादा होती हैं। अगर तुम राजकुमारी होती मिलान की तो फिर इतना काबिल नहीं बन पाती, अपनी उलझनों में, डिस्ट्रैक्शंस में उलझी रहती। यहाँ पर मैंने कम से कम तुम्हें अच्छी नॉलेज तो दे दी।
Miranda कहती है कि मैं इस बात के लिए हमेशा खुदा का शुक्र करूँगी, लेकिन अब मुझे ये बताइए कि आप ये तूफ़ान लेकर क्यों आए हैं? Prospero कहता है कि फ़िलहाल इतना ही काफ़ी है तुम्हें बताने के लिए, बाकी सब मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। मेरे दुश्मन इस आइलैंड के ऊपर आ चुके हैं, अब मेरा वक्त आ चुका है, मुझे कुछ पुराने हिसाब चुकते करने हैं, मुझे अब काम करना है, अगर अभी कुछ नहीं किया तो कभी कुछ नहीं कर पाऊँगा, अब तो मेरे हाथ में मौका लगा है। इतना कहकर Prospero अपने जादू से Miranda को सुला देता है। इसके बाद Prospero अपने ग़ुलाम Ariel को बुलाता है। Prospero कहता है टाइम आ गया है Ariel, आ जाओ। मैं आपको बता दूं Ariel एक स्पिरिट है, एक आत्मा है जिसे Prospero ने अपने वश में कर रखा है, अपना ग़ुलाम बना रखा है। और मैं आपको बता दूं Ariel एक अच्छी स्पिरिट है जो Prospero की बहुत मदद करती है। तो Ariel Prospero से कहता है कि सर मैं आ गया हूँ, आप ही के कहने पर मैं उड़ान भरता हूँ, स्विमिंग करता हूँ, आग में चला जाता हूँ, बादलों में घूमता हूँ, आपके कहने पर मैं कुछ भी कर सकता हूँ, अपना हुक्म बताइए, कितना ही मुश्किल काम क्यों ना हो, मैं सब कुछ कर सकता हूँ आपके लिए। Prospero कहता है अच्छा ये बताओ Ariel, क्या तुम वैसे ही तूफ़ान लेकर आए थे जैसा मैंने तुम्हें बताया था? Ariel कहता है जी सर, जैसा आपने कहा था बिल्कुल वैसा ही मैंने किया है। तूफ़ान लेकर आया था मैं और वहीं जहाज़ पर था मैं, कभी जहाज़ के इस कोने पर, कभी जहाज़ के उस कोने पर, कभी जहाज़ के बीच में, और बहुत तेज़ तूफ़ान लेकर आया था मैं। Prospero कहता है बहुत अच्छे मेरी बहादुर स्पिरिट, बहुत अच्छा काम किया है तुमने। भला कौन सा ऐसा इंसान होगा जो तुम्हारे इस तूफ़ान को देखकर डरा ना हो? सभी लोग बहुत डर गए होंगे, बहुत दहशत में होंगे। Ariel कहता है हाँ सभी लोग बहुत डर गए थे, एक भी इंसान ऐसा नहीं था जिसने अपने होश न खोए हों, और सभी लोग पानी में कूद गए। और सबसे ज़्यादा घबराया हुआ था अलोंसो का बेटा फर्डिनेंड। उसके बाल तो घास की तरह खड़े हो गए थे, इतना ज़्यादा टेंशन में था। और सबसे पहले फर्डिनेंड कूदा था पानी में, और फर्डिनेंड ने कूदते हुए कहा था hell is empty and all the devils are here. दोस्तों ये बहुत ही फेमस कोट है Shakespeare का, आपने ज़रूर पढ़ा होगा या सुना होगा। फर्डिनेंड कहता है कि जहन्नुम खाली है क्योंकि सारे ख़राब लोग तो दुनिया में भरे हुए हैं। Prospero कहता है अच्छा ये बताओ कि ये सभी लोग आइलैंड के किनारे तक पहुंच गए या नहीं पहुंचे? Ariel कहता है हाँ बस पहुंचने ही वाले हैं, किनारे के पास में ही हैं, पहुंचने वाले हैं। Prospero पूछता है कि क्या सभी लोग सेफ हैं, कोई नुकसान तो नहीं हुआ किसी को? Ariel कहता है कि सभी लोग एकदम ठीक हैं और उनके पुराने कपड़े पानी में धुलकर और भी ज़्यादा चमक चुके हैं। मतलब कहना चाह रहा है कि सभी लोग एकदम ठीक हैं, किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ। Ariel बताता है कि आपने जैसा कहा था मुझसे कि सभी लोगों को ग्रुप्स में डिवाइड कर दो, मैंने बिल्कुल वैसा ही किया है। सब लोग अलग-अलग हो गए और राजकुमार फर्डिनेंड को मैंने बिल्कुल अलग रखा है, सबसे अलग है राजकुमार फर्डिनेंड। फर्डिनेंड बहुत दुखी है क्योंकि उसे लगता है कि सभी लोग मर चुके हैं, कोई ज़िंदा नहीं बचा।
Prospero कहता है अच्छा ये बताओ कि जो सेलर्स थे, मैरिनर्स जो थे, उनका क्या हुआ? दोस्तों, मैं आपको बता दूं, एंटोनियो के जहाज़ के साथ में और भी कई जहाज़ थे, क्योंकि राजा क्या होता है, अकेला नहीं चलता, उसके साथ में बहुत सारे लोग चलते हैं। तो Ariel कहता है कि किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। सेलर्स को मैंने जादू से सुला दिया था और फिर बाकी के पानी के जहाज़ों को मैंने वापस उनके घर नेपल्स में भेज दिया था। सिर्फ एंटोनियो के जहाज़ पर तूफ़ान बरसा था। Prospero कहता है कि तुमने बहुत अच्छा काम किया Ariel, जिस काम के लिए मैंने तुम्हें भेजा था उसको तुमने बखूबी पूरा किया है। टाइम क्या हुआ है बताना ज़रा। Ariel कहता है past the mid season. Past the mid season का मतलब है इट्स आफ्टरनून, दोपहर हो गई है। Prospero कहता है एटलीस्ट टू ग्लासेस, मतलब Prospero कहता है कि कम से कम दो बज रहे होंगे। अंदाज़ा लगाया जाता था ना पुराने ज़माने में, घड़ियाँ तो थी नहीं, और आपको पता है बारह बजे नून होता है, तो यहाँ पर कहने का मतलब है Prospero का कि कम से कम दो बजे के आसपास का टाइम होगा। इसके बाद Prospero कहता है कि अब जो टाइम है इसे हमें बहुत ध्यान से इस्तेमाल करना है, बहुत प्रीशियस टाइम है, ज़्यादा टाइम हमारे पास बचा नहीं है, जो टाइम बचा है उसी में सारा काम करना है। Ariel कहता है अभी कुछ और भी काम बचा है क्या, सारा काम पूरा नहीं हुआ क्या? सर आपने मुझसे कुछ प्रॉमिस किया था लेकिन अभी तक उस प्रॉमिस को आपने पूरा नहीं किया। Prospero कहता है कि मुझे प्रॉमिस याद है लेकिन अभी प्रॉमिस पूरा करने का टाइम नहीं आया। दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक साइकोरेक्स नाम की चुड़ैल थी जिसने Ariel को एक पेड़ में कैद कर दिया था, लेकिन फिर साइकोरेक्स मर जाती है और Ariel उसी पेड़ में कैद रह जाता है। इसके बाद जब Prospero उस आइलैंड के ऊपर आता है तो फिर Prospero Ariel को आज़ाद करवाता है और अपना ग़ुलाम बना लेता है। Prospero ने Ariel से वादा किया था कि तुम मेरा काम कर देना, फिर मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा। तो Ariel यहाँ पर Prospero को याद दिला रहा है कि मैंने आपका काम कर दिया है, अब मुझे आज़ाद कर दो। Prospero कहता है कि क्या तुम भूल गए हो कि मैंने तुम्हें कितने जुल्म से बाहर निकाला है, कितनी बुरी कंडीशन थी तुम्हारी, क्या तुम भूल गए? क्या तुम भूल गए मेरे एहसानों को? Ariel कहता है कि नहीं नहीं, मैं भूला नहीं हूँ। Prospero कहता है कि अभी बहुत सारे काम बाकी हैं और क्या तुम भूल गए कि मैंने तुम्हारे लिए क्या कुछ किया है? Ariel कहता है नहीं सर, मैं नहीं भूला। Prospero कहता है कि मुझे तो लगता है कि तुम भूल चुके हो, शायद तुम साइकोरेक्स नाम की चुड़ैल के बारे में भूल गए हो। Ariel कहता है नहीं सर, मैं भूला नहीं हूँ। इसके बाद Prospero दोबारा कहता है कि क्या तुम भूल गए कि साइकोरेक्स कहाँ पैदा हुई थी, बताओ मुझे, भूल गए क्या?
Ariel कहता है कि सर वो आर्गेर नाम की एक जगह पर पैदा हुई थी, मुझे अच्छे से याद है। Prospero फिर कहता है कि क्या तुम भूल गए हो कि आर्गेर शहर के लोग उससे कितना ज़्यादा परेशान हो गए थे, उस चुड़ैल से कितना परेशान हो गए थे, और फिर उन्होंने उस चुड़ैल को अपने शहर से बाहर निकाला था। साइकोरेक्स उस टाइम पर प्रेग्नेंट थी और इसी वजह से उसको जान से नहीं मारा गया था, ज़िंदा छोड़ दिया गया था। और फिर वो चुड़ैल इस आइलैंड के ऊपर आ जाती है और वो चुड़ैल तुम्हें ग़ुलाम बनाना चाहती थी, लेकिन तुम उस चुड़ैल के ग़ुलाम नहीं बनते, मना कर देते हो। और फिर उस साइकोरेक्स चुड़ैल ने तुम्हें एक पेड़ में कैद कर दिया था। तुम्हें कैद करने के बाद साइकोरेक्स मर गई थी और क्योंकि साइकोरेक्स प्रेग्नेंट थी तो उसका एक बच्चा भी हुआ था Caliban. Ariel कहता है हाँ मुझे सब मालूम है, उसके बच्चे का नाम Caliban था। Prospero कहता है कि उसका बच्चा Caliban अब मेरा ग़ुलाम है, और क्या तुम भूल गए हो कि कैसे तुम उस पेड़ में चीख चीख कर दहाड़े मार मार के रोया करते थे। इतनी तेज़ चिल्लाहटें थीं तुम्हारी, इतना तेज़ चिल्लाते थे तुम कि भालू और भेड़िया की आवाज़ भी फीकी लगती थी तुम्हारी चिल्लाहटों के आगे, और मैं ही था जिसने तुम्हें उस पेड़ से आज़ाद किया। Ariel कहता है कि मैं आपका thank you करता हूँ, आपने मुझे आज़ाद किया। Prospero कहता है ठीक है, फिर अब ज़्यादा मत बोलना, नहीं तो मैं तुम्हें दोबारा से उसी पेड़ में कैद कर दूंगा अपने जादू से। Ariel कहता है मैं माफ़ी चाहता हूँ सर, बिल्कुल माफ़ी चाहता हूँ आपसे, जैसा आप कहेंगे मैं वैसा ही करूँगा। Prospero कहता है ठीक है, बस दो दिन मेरा काम कर दो और दो दिन काम कर दो, फिर मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा। Ariel कहता है कि आप बहुत अच्छे हो मास्टर, आप मुझे जो बताएंगे मैं करने के लिए तैयार हूँ। Prospero कहता है ठीक है, तो फिर जाओ और समुंदर में एक परी बन जाओ, तुम किसी और को दिखाई नहीं दोगे, सिर्फ मैं ही तुम्हें देख पाऊंगा, मैं ही तुमसे बात कर पाऊंगा। दोस्तों अब Prospero Miranda को उठाता है। आपको याद होगा Prospero ने Miranda को जादू से सुला दिया था, तो अब उसको उठाता है। Miranda कहती है कि आपने मुझे इतनी स्ट्रेंज स्टोरी सुनाई थी कि मुझे नींद ही आ गई, मैं सो गई। बेचारी को ये नहीं पता कि Prospero ने उसे जादू से सुलाया था। Prospero कहता है जाग जाओ बेटी, अब हम लोग Caliban के पास में चलते हैं। Caliban मेरा गुलाम, जो कभी भी मुझे सीधा जवाब नहीं देता। दोस्तों Miranda को Caliban बिल्कुल पसंद नहीं है, तो वो कहती है कि Caliban एक ऐसा विलन है जिसकी तरफ मैं देखना भी पसंद नहीं करती, देखना भी नहीं चाहती उसकी तरफ। Prospero कहता है Caliban ख़राब तो है, हमें पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी Caliban हमारे बहुत काम आता है, हमारे लिए फायर का बंदोबस्त करता है, लकड़ी लेकर आता है जंगल से, और छोटे मोटे काम कर देता है Caliban. अब यहाँ पर Caliban की एंट्री होती है। Caliban कुछ इस तरह का है और बहुत ही घिनौना लगता है दिखने में, बहुत बेकार लगता है, अच्छा नहीं लगता। Caliban Prospero से कहता है कि मुझसे कितनी लकड़ी मंगवाओगे, इतनी सारी लकड़ियाँ तो ऑलरेडी पड़ी हुई हैं।
इसी दौरान Ariel भी आ जाता है वहाँ पर। उस टाइम Ariel को सिर्फ Prospero ही देख सकता था, क्योंकि Prospero ने कहा था कि तुम समुंदर में एक परी बन जाना और मैं ही तुम्हें देख पाऊंगा। तो Prospero Ariel के कान में कुछ फुसफुसाता है कि तुम्हें ऐसे करना है, वैसे करना है, फिर ऐसे कर देना, और अपना प्लान बताता है। उसके बाद Ariel वहाँ से चला जाता है। Prospero Caliban के ऊपर आता है और कहता है कि तुम इतने जहरीले हो ना, शैतान लगते हो बिल्कुल। Caliban कहता है कि मेरी माँ जिस शैतान की पूजा करती थी उस शैतान का श्राप तुम्हें लगे, तुम बर्बाद हो जाओ। Prospero कहता है कि अगर चुपचाप तुमने मेरी बात नहीं मानी, मेरा कहना नहीं सुना, तो फिर मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दूंगा, बहुत तड़पाऊंगा तुम्हें, इसलिए चुपचाप मेरी बात मानो। Caliban कहता है कि ये आइलैंड मेरा है, मेरी माँ का आइलैंड है, मेरी माँ यहाँ पर आई थी और तुमने ये आइलैंड मुझसे छीन लिया। जब तुम यहाँ पर आए थे तो मैंने तुम्हें पानी दिया, खाने को बेरीज दी, बदले में तुमने मुझे एजुकेट किया, मुझे नॉलेज दी, ये पूरा आइलैंड मैंने तुम्हें घुमाया, तुम्हें बताया कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, कौन सी ज़मीन बंजर है, कौन सी लैंड फर्टाइल है, इस सब के बारे में मैंने तुम्हें बताया। और बदले में तुमने क्या किया, मुझे ग़ुलाम बना लिया और मुझसे ये पूरा आइलैंड छीन लिया। ये पूरा आइलैंड मैंने तुम्हें घुमाया था। मैं बद्दुआ करता हूँ तुम्हारे लिए, मेरी माँ का श्राप तुम्हें लग जाए। मैंने तो तुम्हारे साथ इतना अच्छा किया और बदले में तुमने क्या किया, मुझे ग़ुलाम बना लिया। Prospero कहता है कि झूठे हो तुम, मैंने तुम्हें ऑनर दिया था, रिस्पेक्ट दी थी, तुम्हें प्यार किया था, बहुत काइंड था मैं तुम्हारे साथ, तुम्हें पाला बड़ा किया, नॉलेज दी, लेकिन बदले में तुमने मेरी छोटी प्यारी बच्ची का रेप करने की कोशिश करी थी। जिस दिन तुमने Miranda का रेप करने की कोशिश करी थी उसी दिन मुझे पता लग गया था कि तुम प्यार करने के लायक नहीं हो। Caliban कहता है ओ हो हो, तुमने Miranda का रेप होने से बचा लिया, नहीं तो ये पूरा आइलैंड मेरे बच्चों से भर जाता। Miranda ये सब सुन रही होती है और कहती है Caliban मैंने तुम्हें बोलना सिखाया है, तुम स्टैमर करते थे, तुम्हें बोलना नहीं आता था, आवाज़ निकालनी नहीं आती थी, लेकिन तुमने बदले में मेरा रेप करने की कोशिश की है। तुम्हारा ब्लड ही ख़राब है, तुम एक चुड़ैल के बच्चे हो इसलिए ऐसे हो। मेरे फादर ने तुम्हें कैद करके बिल्कुल ठीक किया है, तुम इसी लायक हो। Caliban कहता है कि तुमने मुझे बोलना सिखाया है, अब मैं तुम्हें कर्स करूँगा। बोलना सिखाया ना तुमने, अब लो भुगतो, कर्स करूँगा तुम्हें, गालियाँ दूंगा मैं तो। Prospero कहता है जाओ यहाँ से और मेरा काम करो, लकड़ी लेकर आओ, चलो जाओ जल्दी, और अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हें बहुत तकलीफ़ दूंगा, तुम्हारे जिस्म की सारी हड्डियां दर्द करेंगी, इतना दर्द दूंगा तुम्हें कि सारी हड्डियां दर्द करेंगी तुम्हारी, और इस तरह से चीखोगे तुम दर्द से जैसे कोई राक्षस चिल्लाता है।
Caliban कहता है, नहीं नहीं नहीं, प्लीज़ ऐसा मत करना। Caliban मन ही मन बुड़बुड़ाने लगता है कि Prospero तो बहुत ही ताकतवर है। मेरी माँ जिस गॉड स्टेबस को मानती थी वो भी Prospero के जादू की ताकत के आगे कुछ भी नहीं है। सेटेबस को Caliban की माँ साइकोरेस पूछती थी, उसको गॉड मानती थी। तो Caliban कहता है कि सेटेबस भी Prospero की शक्तियों के आगे कुछ भी नहीं है, टिक नहीं पाएगा उसकी शक्तियों के आगे। जब सेटेबस नहीं टिक पाएगा तो मैं किस खेत की मूली हूँ। इसके बाद Caliban वहाँ से चला जाता है। अब दोस्तों आइलैंड के ऊपर Ariel फर्डिनेंड को गाना सुना रहा होता है। फर्डिनेंड को सिर्फ गाना सुनाई दे रहा है लेकिन कोई दिखाई नहीं दे रहा, और फर्डिनेंड Ariel का गाना सुनकर मदहोश होने लगता है। फर्डिनेंड सोच रहा होता है कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, आसमान से आ रही है आवाज़ या नीचे ज़मीन से आ रही है, आखिर ये आवाज़ आ कहाँ से रही है। फर्डिनेंड को लगता है कि उसके फादर अलोंसो की मौत हो चुकी है, तो अपने फादर की मौत के गम में उसका दिल तड़प रहा होता है, बहुत दर्द होता है उसको उसके दिल में। लेकिन Ariel की आवाज़ सुनकर फर्डिनेंड की बेचैनी कम हो जाती है, उसे बहुत सुकून मिलता है। हालांकि Ariel गाना गा रहा होता है कि तुम्हारे फादर समुंदर में समा चुके हैं, उनकी बोन्स डूब चुकी हैं और उनकी आंखें मोती बन चुकी हैं, समुंदर की परियां डेथ बेल बजा रही हैं तुम्हारे फादर के लिए। इस तरह के लिरिक्स होते हैं, बड़े पेनफुल होते हैं, लेकिन इस तरह के लिरिक्स सुनने के बाद भी फर्डिनेंड को सुकून मिल रहा है इस गाने को सुन के। फर्डिनेंड बोलता भी है कि ये सॉन्ग सुनकर मुझे मेरे समुंदर में डूबे हुए फादर की याद आ रही है। दोस्तों अब Prospero Miranda से कहता है कि देखो तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है। मैं आपको बता दूं Miranda ने अभी तक किसी भी आदमी को नहीं देखा। Miranda बहुत छोटी थी जब इस आइलैंड के ऊपर आई थी, तो उसे नहीं पता कि एक खूबसूरत नौजवान आदमी दिखता कैसा है। उसके फादर तो क्योंकि बूढ़े हो चुके हैं, ज़्यादा खूबसूरत नहीं दिखते, और Caliban और Ariel इंसान है नहीं, तो उसने अभी तक कोई भी खूबसूरत इंसान को नहीं देखा। अच्छा, दूसरी तरफ क्या होता है, Ariel का गाना सुनते सुनते फर्डिनेंड Miranda के पास में आ जाता है, और जैसे ही Miranda फर्डिनेंड को देखती है उसके होश उड़ जाते हैं। वो कहती है कि ये कैसी स्पिरिट है, मैंने इतना खूबसूरत इंसान पहले कभी नहीं देखा। और Miranda को प्यार हो जाता है फर्डिनेंड से, देखते ही प्यार हो जाता है। Prospero कहता है कि ये कोई आत्मा नहीं है, हमारी तरह ही इंसान है, जो जहाज़ डूबा है ना उसी जहाज़ में से निकला है ये भी। अभी ये बहुत दुखी है इसलिए इसकी खूबसूरती थोड़ी कम हो गई है। Miranda कहती है कि मैंने तो कभी इतना खूबसूरत कुछ देखा ही नहीं है, मुझे तो लगता है कि ये कहीं और से ही आया है। Prospero Ariel से साइड में जाकर कहता है कि तुमने बहुत अच्छा काम किया है Ariel, फर्डिनेंड को यहाँ पर लाकर तुमने बहुत अच्छा काम किया है, ऐसे ही अच्छा काम करते रहो, मैं तुम्हें दो दिन में आज़ाद कर दूंगा।
दोस्तों, जब फर्डिनेंड Miranda को देखता है तो वो भी Miranda के प्यार में पागल हो जाता है। फर्डिनेंड को भी Miranda बहुत बहुत खूबसूरत लगती है और उसे भी प्यार हो जाता है। फर्डिनेंड कहता है कि तुम इतनी खूबसूरत हो, तुम्हें देखकर मैं अपनी सारी तकलीफ़ें भूल गया। मैं कैसे यहाँ पर आ गया तुम्हारे पास? प्लीज़ मुझे अपना नाम बताओ और क्या तुम मैरिड हो या अनमैरिड हो? Miranda कहती है कि सर मैं अनमैरिड हूँ। फर्डिनेंड बताता है कि वो सबसे बेहतरीन है, बेस्ट है और नेपल्स का राजकुमार है। Prospero कहता है कि तुम बेस्ट कैसे हो? क्या तुम नेपल्स के राजा हो? क्योंकि बेहतरीन तो सिर्फ राजा होता है। दोस्तों, फर्डिनेंड को लगता है कि उसके फादर अब मर चुके हैं, तो अब क्योंकि फादर मर गए तो फिर फर्डिनेंड ही नेपल्स का राजा बनेगा। तो फर्डिनेंड अपने आप को राजा समझने लगता है नेपल्स का। फर्डिनेंड बताता है कि हमारे जहाज़ के सभी लोग मर गए, मेरे फादर, ड्यूक ऑफ मिलान और बाकी सभी लोग। Prospero मनी मन बुड़बुड़ाता है कि ड्यूक ऑफ मिलान और उसकी बेटी तो तुम्हारे सामने ही ज़िंदा खड़े हुए हैं और चाहें तो तुम्हें अभी कंट्रोल कर लें। दरअसल फर्डिनेंड एंटोनियो को कह रहा है ड्यूक ऑफ मिलान और Prospero अपने आप को ड्यूक ऑफ मिलान मानता है। Miranda अपने फादर से कहती है कि बेचारे के साथ कितना बुरा हुआ है ना, जहाज़ डूब गया, लोग बिछड़ गए। फादर प्लीज़ आप थोड़ा अच्छे से बात करिए, इस तरह से बात मत करिए। फर्डिनेंड Miranda से कहता है कि अगर तुम्हारी शादी नहीं हुई, तुम वर्जिन हो, तो मैं तुम्हें नेपल्स की राजकुमारी बना दूंगा। Prospero साइड में जाकर बोलता है कि इन दोनों को तो बहुत जल्दी प्यार हो गया, लेकिन अगर इतनी जल्दी प्यार हो गया तो ये दोनों एक दूसरे की कद्र नहीं करेंगे, क्योंकि जो चीज़ हमें जल्दी मिल जाती है ना उसकी कद्र नहीं होती हमें। तो Prospero कहता है कि मैं इन दोनों के बीच में कुछ रुकावटें डालूंगा ताकि इन्हें एक दूसरे की वैल्यू पता लगे। Prospero फर्डिनेंड से आकर कहता है कि तुम कोई राजा वाजा नहीं हो, मुझे तो लगता है कि तुम यहाँ पर जासूसी करने के लिए आए हो, तुम इस आइलैंड के राजा बनना चाहते हो। फर्डिनेंड कहता है नहीं नहीं, मैं सच कह रहा हूँ, मैं ही हूँ राजा नेपल्स का। Miranda फर्डिनेंड की साइड लेती है और कहती है कि इतना अच्छा इंसान है, कोई बुरी बात नहीं हो सकती इसके अंदर। Prospero कहता है कि तुम इस धोखेबाज फर्डिनेंड की साइड मत लो Miranda, तुम मेरे गुलाम बन जाओ फर्डिनेंड, काम करो मेरा। फर्डिनेंड कहता है कि जब तक मेरे जिस्म में ताकत है मैं किसी का कोई ऑर्डर नहीं मानूंगा, मैं राजकुमार हूँ, अगर दम है तो सामना करो मेरा। इतना कहकर फर्डिनेंड अपनी तलवार निकाल लेता है। Prospero अपने जादू से फर्डिनेंड को फ्रीज कर देता है। फर्डिनेंड वहीं पर जाम हो जाता है। Miranda कहती है कि आप क्या कर रहे हैं फादर, क्या कर रहे हैं आप, प्लीज़ इस मासूम को बख्श दीजिए। Prospero कहता है कि ये धोखेबाज है, इसने मुझे मारने के लिए अपनी तलवार निकाली है, चलो मेरे साथ। Miranda कॉन्टिन्यूसली प्रे कर रही होती है कि प्लीज़ प्लीज़ फर्डिनेंड को छोड़ दीजिए।
Prospero कहता है कि ज़िद मत करो, मेरे कपड़े छोड़ो। Miranda कहती है कि नहीं फादर, प्लीज़ इसे छोड़ दो, बहुत अच्छा आदमी है। Prospero डांट कर कहता है, चुप हो जाओ Miranda, अगर एक लफ्ज़ और बोला तो मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। तुम इस धोखेबाज की साइड ले रही हो। तुम्हें फर्डिनेंड से इसलिए प्यार हो गया है क्योंकि तुमने मेरे और Caliban के सिवा किसी भी आदमी को नहीं देखा। जब तुम बाहर जाओगी तो तुम्हें फर्डिनेंड जैसे बहुत सारे लड़के मिलेंगे, फर्डिनेंड से अच्छे और ख़ूबसूरत लड़के मिलेंगे। Miranda कहती है नहीं, मैं तो फर्डिनेंड से ही प्यार करती हूँ, मुझे किसी और को नहीं देखना। Prospero कहता है मेरे साथ चलो, छोड़ो इन बातों को, ये सिर्फ कुछ इमोशंस हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। फर्डिनेंड कहता है कि मेरे जहाज़ डूब गए, लोग मर गए, लोग बिछड़ गए, मैं यहाँ पर अकेला भूखा प्यासा इस आइलैंड में भटक रहा हूँ। तुमने मुझे फ्रीज कर दिया है, गुफा में बंद करना चाहते हो, ग़ुलाम बनाना चाहते हो, तकलीफ़ तो मुझे बहुत है, लेकिन ये सारी तकलीफ़ें Miranda से मिलने की खुशी के आगे बहुत छोटी हैं। इन सब तकलीफ़ों का कोई गम नहीं है, मुझे तो Miranda से मिलने की खुशी है। मैं तो बस Miranda को देखना चाहता हूँ, Miranda को देखता रहूँगा तो फिर सारी तकलीफ़ें झेलने के लिए तैयार हूँ। Prospero बहुत खुश हो जाता है ये सब देखकर और साइड में जाकर कहता है कि मेरा प्लान काम कर गया, Ariel तुमने बहुत अच्छा काम किया है। Miranda फर्डिनेंड से कहती है कि मेरे फादर बहुत अच्छे हैं, पता नहीं वो क्यों ऐसा कर रहे हैं आज, क्यों ऐसा बिहेव कर रहे हैं। तुम फिक्र मत करो फर्डिनेंड, सब कुछ ठीक हो जाएगा। दोस्तों Prospero Ariel से कहता है कि मैं तुम्हें आज़ाद तो कर दूंगा, लेकिन जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो। Ariel कहता है ठीक है सर, जैसा आप कहोगे मैं वैसा ही करूँगा। इसके बाद Prospero Miranda से कहता है कि तुम ज़्यादा फर्डिनेंड की साइड मत लो, मेरी बात सुनो, आओ मेरे साथ चलो। और यहीं पर हमारा act 1 scene 2 ख़त्म हो जाता है। दोस्तों act 2 scene 1 में अलोंसो, सेबेस्टियन, एंटोनियो और गोंजालो सभी लोग आइलैंड के ऊपर आ चुके हैं। गोंजालो अलोंसो से कहता है कि सर हम तो बहुत खुशनसीब हैं क्योंकि हमारी जान बच गई है, न जाने कितने लोग समुंदर में मर जाते हैं। सेलर्स की वाइफ हमेशा परेशान रहती हैं कि उनका हस्बैंड समुंदर में से ज़िंदा वापस आएगा भी या नहीं आ पाएगा। इसी तरह मर्चेंट्स पर भी मौत का ख़तरा हमेशा मंडराया रहता है। लेकिन सर हम, हम तो लाखों में एक हैं, हम इस तूफ़ान से बच गए। अलोंसो कहता है हाँ ठीक है, चुप हो जाओ अब। दरअसल अलोंसो को अपने ज़िंदा बचने की कोई खुशी नहीं है, उसे इस बात का गम है कि उसका बेटा फर्डिनेंड नहीं मिल रहा है। अलोंसो को लगता है कि फर्डिनेंड मर चुका है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा दुखी है। सेबेस्टियन कहता है गोंजालो तो ऐसे बात कर रहा है जैसे इसके बात की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस हो।
ऐसे तसल्ली दे रहा है अलोंसो को जैसे अलोंसो इसकी बात को बहुत ध्यान से सुन रहा हो। एंटोनियो भी कहता है हाँ बस बोलता ही रहता है, इसकी बात का कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, इसकी बात की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। सेबेस्टियन कहता है कि ये गोंजालो बाज नहीं आने वाला, मैं तुम्हें बता रहा हूँ ये दोबारा से अपना ज्ञान बांटने की कोशिश करेगा, चुप नहीं रहने वाला, ये देख लेना, दोबारा से चपड़ चपड़ करेगा। दोस्तों गोंजालो अलोंसो को कुछ बोलने ही वाला होता है, उसके मुंह से सिर्फ सर निकलता है। एकदम से सेबेस्टियन कहता है देखो मैंने कहा था ना, कहा था ना मैंने कि ये कुछ ना कुछ दोबारा बोलेगा, देखो अब देखो शुरू हो गया दोबारा से। दरअसल गोंजालो चाहता है कि अलोंसो का मूड ठीक हो जाए। उसने अपने बच्चे फर्डिनेंड को खो दिया है, तो गोंजालो कोशिश कर रहा है कि किसी तरह अलोंसो से बात की जाए और उसके ध्यान को भटकाया जाए ताकि उसका दर्द कम हो जाए। अलोंसो अगर बातों में लग जाएगा तो फिर उसका ध्यान भटक जाएगा और उसकी तकलीफ़ कम हो जाएगी। लेकिन सेबेस्टियन और एंटोनियो बहुत ही ज़्यादा ख़राब करेक्टर हैं, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा अलोंसो की तकलीफ़ से, बल्कि सेबेस्टियन और एंटोनियो दोनों मिलकर गोंजालो की टांग खींच रहे हैं, उसका मजाक उड़ा रहे हैं। गोंजालो कहता है चलो ठीक है, मैंने माना कि बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है, बहुत ज़्यादा दुख है अलोंसो को, लेकिन हम उसका थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट कर सकते हैं, उसके दर्द को कम कर सकते हैं। मैं मानता हूँ अलोंसो को बहुत तकलीफ़ है, बहुत दर्द है, लेकिन दर्द का मतलब ये थोड़ी है कि हम रोते ही रहेंगे। अब जो होना था वो तो हो गया। हमें अलोंसो से कुछ ऐसी बातें करनी चाहिए जिससे उसका दर्द कम हो सके। सेबेस्टियन कहता है हाँ हाँ मुझे पता है, ज़्यादा ज्ञानी मत समझो अपने आप को। गोंजालो फिर दोबारा अलोंसो से बात करने की कोशिश करता है। एंटोनियो कहता है यार ये कितना बोलता है ना, बड़ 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 बोलता ही रहता है। अलोंसो कहता है हाँ मुझे पता है, सब कुछ पता है मुझे, प्लीज़ तुम ज़्यादा मत बोलो गोंजालो, चुप हो जाओ प्लीज़। गोंजालो दोबारा बोलता है और अलोंसो से कहता है कि मुझे पता है कि आपको सब कुछ पता है, लेकिन फिर भी मेरी बात तो सुन लो। सेबेस्टियन कहता है कि ये चुप नहीं होने वाला, बोलता ही रहेगा, ये ऐसे ही बोलता रहेगा। एंटोनियो कहता है अच्छा चलो देखते हैं कि अब गोंजालो पहले बोलेगा या एड्रियन पहले बोलेगा। दोस्तों एड्रियन अलोंसो का एक एम्प्लॉय है। मैंने आपको बताया था कि राजा हमेशा बहुत सारे लोगों के साथ में चलता है, अकेला नहीं चलता। तो एक छोटा सा करेक्टर है एड्रियन का, और एड्रियन भी बहुत ज़्यादा बोल रहा है, गोंजालो जितना ही बोल रहा है एड्रियन भी। तो यहाँ पर क्या होता है, सेबेस्टियन और एंटोनियो शर्त लगा लेते हैं कि इन दोनों में से पहले कौन बोलेगा। सेबेस्टियन क्या कहता है, सेबेस्टियन कहता है कि मुझे लगता है कि बूढ़ा पहले बोलेगा, बूढ़े से मतलब है गोंजालो। एंटोनियो कहता है मुझे लगता है कि बूढ़ा नहीं बोलेगा, पहले यंग कॉक बोलेगा। यंग कॉक से यहाँ पर मतलब है एड्रियन। ठीक है, सेबेस्टियन क्या कहता है कि गोंजालो पहले बोलेगा और एंटोनियो कहता है कि एड्रियन पहले बोलेगा। इसके बाद सेबेस्टियन और एंटोनियो की शर्त लग जाती है।
तो इसी दौरान एड्रियन बोलता है कि ये आइलैंड रेगिस्तान जैसा लगता है। सेबेस्टियन ये सुनकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है और कहता है एंटोनियो से, तुम शर्त जीत गए यार, तुमने सही कहा था कि एड्रियन पहले बोलेगा। तो ये लोग अपनी मस्ती कर रहे हैं यहाँ पर, एंटोनियो और सेबेस्टियन, और इन दोनों की टांग खींच रहे हैं। दोस्तों, पहले सेबेस्टियन और एंटोनियो गोंजालो की टांग खींच रहे थे और अब ये लोग एड्रियन के पीछे पड़ गए हैं। एड्रियन कहता है कि इस आइलैंड का मौसम बहुत अच्छा है, इतनी अच्छी स्वीट हवाएं चल रही हैं इस आइलैंड के ऊपर। सेबेस्टियन कहता है कि तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे आइलैंड के लंग्स लगे हुए हों, आइलैंड के लंग्स लगे हों, मतलब बेतुकी बातें कर रहा है, उल्टी सीधी बातें कर रहा है। मकसद ये है कि किसी तरह एड्रियन और गोंजालो का मजाक उड़ाया जा सके। एंटोनियो भी कहता है हाँ हाँ, ऐसे बोल रहा है जैसे चारों तरफ परफ्यूम फैला हुआ हो। गोंजालो एड्रियन को सपोर्ट करता है और कहता है हाँ ये आइलैंड है तो बहुत बढ़िया। एंटोनियो कहता है वो बात तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर कोई रहता थोड़ी है, कोई भी नहीं रहता यहाँ पर तो। सेबेस्टियन भी एंटोनियो को सपोर्ट करता है और कहता है कि यहाँ कोई लाइफ नहीं है। इसके बाद गोंजालो कहता है अरे देखो तो सही कितनी अच्छी घास है, कितनी ग्रीनरी है यहाँ पर। एंटोनियो कहता है कोई ग्रीनरी नहीं है, ये तो सूखी घास है। अरे कुछ तो छोड़ दो यार, कितनी बातें करेगा ये, घास तक की बात कर रहा है ये, हद है। गोंजालो कहता है कि जब हम जहाज़ में थे तब हमारे कपड़े काफ़ी गंदे थे, लेकिन जब हम पानी में उतरे तो हमारे कपड़े साफ हो गए, देखो कितने चमक गए ना कपड़े एकदम। एंटोनियो कहता है यार ये तो ऐसे बोल रहा है जैसे इसके कपड़े बोलते हो और इसके कपड़ों ने इसे बताया हो कि हम साफ और फ्रेश हो गए। सेबेस्टियन दोबारा एंटोनियो को सपोर्ट करता है। गोंजालो कहता है कि मुझे तो लगता है हमारे कपड़े उतने ही फ्रेश हैं जितने शादी पर थे। अब देखो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना यहाँ पर। गोंजालो ने क्या कहा कि हमारे कपड़े ऐसे फ्रेश लग रहे हैं, ऐसे नए लग रहे हैं जैसे शादी पर थे। शादी किसकी थी? शादी थी अलोंसो की बेटी क्लैरिबल की। मैं आपको बता दूं ये लोग अलोंसो की बेटी क्लैरिबल की शादी में से वापस लौट रहे थे, अपने घर नेपल्स जा रहे थे, तो फिर रास्ते में आ गया तूफान और ये लोग इस आइलैंड के ऊपर फंस गए। अच्छा एक चीज़ और नोट करना यहाँ पर, अलोंसो की बेटी क्लैरिबल की शादी हुई थी अफ्रीका में एक देश ट्यूनिस में। बात आ गई समझ में? क्लैरिबल अलोंसो की बेटी है जिसकी शादी अफ्रीका में हुई थी, अफ्रीका में देश था ट्यूनिस। तो ये लोग शादी को अटेंड करके अपने घर वापस जा रहे थे और रास्ते में आ गया तूफान।
और ये लोग इस आइलैंड के ऊपर फंस गए। तो गोंजालो क्या कहता है कि जब हम शादी में थे, जिस तरह से हमारे कपड़े वहाँ पर फ्रेश थे, वैसे ही फ्रेश दोबारा से हो गए, एकदम चमक गए। सेबेस्टियन यहाँ पर टॉन्ट मारेगा। सेबेस्टियन कहता है हाँ हाँ कितनी अच्छी शादी थी और कितनी अच्छी वापसी हुई है ना हमारी, देखो मज़ा आ गया अब तो, मज़ा आ रहा है बहुत। उसके कहने का क्या मतलब है कि हम यहाँ पर आइलैंड के ऊपर फंस गए। एड्रियन कहता है कि ट्यूनिस देश में कभी भी इतनी अच्छी क्वीन नहीं गई होगी, हमारी क्लैरिबल बहुत अच्छी है। गोंजालो कहता है हाँ तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन एक और बहुत खूबसूरत लेडी थी अफ्रीका में, विडो डिडो। डिडो ग्रीक मैथोलॉजी में एक खूबसूरत लेडी थी जो अफ्रीका के टुनेशिया देश में रहती थी। तो गोंजालो क्या कहता है कि हमारी क्लैरिबल बहुत खूबसूरत है, नो डाउट, लेकिन डिडो के बाद से, क्योंकि डिडो का कोई मुकाबला नहीं है, डिडो बहुत खूबसूरत थी। एंटोनियो कहता है वो बात तो ठीक है, लेकिन तुम डिडो को विडो क्यों बोल रहे हो, विडो थोड़ी थी वो। दोस्तों मैं आपको बता दूं, डिडो एनियस नाम के एक राजा से प्यार करती थी, लेकिन एनियस ने डिडो से शादी नहीं करी थी। तो एंटोनियो यही बोल रहा है यहाँ पर कि डिडो विडो थोड़ी थी जो तुमने उसे विडो बना दिया। सेबेस्टियन कहता है कि अगर गोंजालो का बस चले ना तो ये एनियस को भी विडोअर बोलते। कुछ भी कहानी अपने पास से बना रहा है, अगर इसका बस चले तो पता नहीं ये क्या क्या बोल देगा। गोंजालो फिर कहता है कि डिडो ट्यूनिस शहर की नहीं थी, कार्थरेज शहर की थी। एड्रियन कहता है अच्छा कार्थरेज शहर की थी। बेकार की बातें कर रहे हैं, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें नहीं है, लेकिन drama में लिखा हुआ है तो मैं आपको बता रहा हूँ। इस तरह की बातों से ना drama को थोड़ा लंबा खींचा जाता है। तो यहाँ पर सेबेस्टियन दोबारा से कहता है इतनी लंबी लंबी फेंक रहा है ये गोंजालो, इसने दीवारें घर सब कुछ बना दिया डिडो का। एंटोनियो कहता है पता नहीं यार अब ये कौन सी अजीब और नामुमकिन बातें करेगा। सेबेस्टियन कहता है मुझे तो लगता है अब गोंजालो ये पूरा आइलैंड अपनी पॉकेट में रख लेगा और अपने बेटे को जाकर देगा, अपने बेटे से कहेगा ये ले एप्पल खा ले। एंटोनियो कहता है हाँ आइलैंड भी ले जाएगा पॉकेट में और फिर उस एप्पल में से जो बीज निकलेगा उन बीजों से अपने नए नए आइलैंड्स बनाएगा। यहाँ पर बेतुकी बातें करके गोंजालो का मजाक उड़ाया जा रहा है और मैं आपको बता दूं ये एक कॉमेडी play है। तो इसी तरह की कॉमेडी हुआ करती थी उस ज़माने में। Shakespeare ने यहाँ पर थोड़ी कॉमेडी डालने की कोशिश कर रहे हैं। गोंजालो कहता है कि सर इस तरह की तो कोई बात चल ही नहीं रही थी, हम तो ये बात कर रहे थे कि जब हम ट्यूनिस शहर में थे शादी में, तब हमारे कपड़े एकदम साफ फ्रेश थे, तो वैसे ही फ्रेश कपड़े दोबारा से हो गए हैं, ये बात चल रही थी। एंटोनियो कहता है हाँ और फिर यहाँ पर इस आइलैंड के ऊपर आ गए, कितना अच्छा हुआ।
सेबेस्टियन कहता है, और डिडो की बात किसने निकाली थी? विडो डिडो? एंटोनियो कहता है, ओ विडो डिडो, ओ विडो डिडो। इस तरह की बातें करके उसका मजाक उड़ा रहे हैं। गोंजालो बड़ा पका हुआ है, वो दोबारा से कहता है, क्या मेरे कपड़े इतने फ्रेश नहीं लग रहे जितने पहले लग रहे थे? अब यहाँ पर अलोंसो कहता है गोंजालो से कि मुझे तुम्हारी बातों का कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अच्छा होता कि मैं अपनी बेटी की शादी अफ्रीका में नहीं करता, क्योंकि ना शादी होती, ना हम अफ्रीका में जाते, ना तूफ़ान आता और ना ही मेरा बेटा फर्डिनेंड खोता। सब कुछ इसलिए हुआ क्योंकि हम अफ्रीका में गए थे। अब फ्रांसिस्को बोलेगा। फ्रांसिस्को भी अलोंसो का एक एम्प्लॉई है, तो वो कहता है कि सर मुझे लगता है कि आपका बेटा ज़िंदा है क्योंकि मैंने उसे लहरों से लड़ते हुए देखा था। पूरा समुंदर कोशिश कर रहा था उसे डुबाने की, लेकिन वो तैरता हुआ जा रहा था, बहुत लड़ रहा था लहरों से। मुझे लगता है कि आपका बेटा फर्डिनेंड भी इसी आइलैंड के ऊपर होगा, यहीं कहीं। ज़्यादा परेशान मत हो, मुझे लगता है, पूरा यकीन है कि फर्डिनेंड ज़िंदा होगा। अलोंसो कहता है नहीं नहीं, मुझे नहीं लगता कि वो ज़िंदा होगा, वो मर चुका होगा। अलोंसो बिल्कुल होपलेस हो चुका है, उसे कोई होप ही नहीं बचा उसके अंदर। सेबेस्टियन कहता है अच्छा हुआ सर आपने अपनी बेटी की शादी बहुत दूर अफ्रीका में कर दी, क्योंकि अगर आप अपनी बेटी की शादी यूरोप में करते, वो हमारे पास में होती, तो फिर वो तो बहुत रोती। जब उसे पता लगता है कि फर्डिनेंड मर चुका है तो फिर वो तो बहुत रोती। अब कम से कम वो दूर है, उसे पता नहीं कि यहाँ पर क्या क्या हुआ है। सेबेस्टियन इस तरह की बातें करके अलोंसो को और भी ज़्यादा परेशान कर रहा है। अलोंसो कहता है चुप हो जाओ यार, प्लीज़ प्लीज़ चुप हो जाओ। सेबेस्टियन कहता है हमने तो आपको पहले ही समझाया था कि उसकी शादी अफ्रीका में मत करो, लेकिन आपने हमारी एक ना सुनी। आपकी लड़की भी अफ्रीका में शादी करने के लिए तैयार नहीं थी, लेकिन फिर भी उसने आपकी बात मानी, आपका हुक्म था इसलिए उसने माना। आपकी एक ज़िद की वजह से न जाने कितने सारे लोग मर गए। हम जितने लोग थे उनमें से थोड़े से ही बचे हैं ज़िंदा, बाकी सब तो मर गए। अलोंसो कहता है मुझे पता है सबको नुकसान हुआ है, लेकिन सबसे बड़ा नुकसान तो मेरा हुआ है, मेरा तो बेटा मर गया। गोंजालो बीच में बोलता है और सेबेस्टियन से कहता है कि नुकसान हुआ है, जानें भी गई हैं, तकलीफ़ भी हुई है, सब कुछ हुआ है, लेकिन ये सही टाइम नहीं है इस तरह की बातें डिस्कस करने का। अलोंसो पहले ही इतना दुखी है और तुम इस तरह की बातें कर रहे हो। सेबेस्टियन और एंटोनियो दोनों कहते हैं हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। गोंजालो फिर कहता है कि ये मौसम बहुत बिगड़ गया है, बहुत ख़राब मौसम हो गया है। गोंजालो दोबारा से बात को घुमाने की कोशिश करेगा ताकि अलोंसो का माइंड डाइवर्ट हो सके। तो गोंजालो इस बार कहता है कि तुम्हें पता है कि अगर मैं इस आइलैंड का राजा होता तो क्या होता।
सेबेस्टियन कहता है कि नशे से बाहर आ और बता क्या करता। गोंजालो कहता है कि अगर मैं राजा बन गया होता तो फिर मैं पूरे शासन को हटा देता। कोई गवर्नमेंट नहीं होती, कोई कोर्ट कचहरी नहीं होती, कोई महल, बिल्डिंग्स कुछ नहीं होती, कोई अमीर नहीं होता, कोई गरीब नहीं होता, सारे लोग एक समान होते, एकदम सिंपल लिविंग होती जैसे पहले ज़माने में लोग जिया करते थे, वैसी सिंपल लिविंग रखता मैं, क्योंकि जो पैसा होता है ना वो सारे फिसाद की जड़ होती है। सेबेस्टियन कहता है अच्छा तो ऐसी जगह पर राजा बनोगे। एंटोनियो कहता है पहले तो ये बोल रहा था कि अगर मैं राजा होता, और फिर बाद में क्या कह रहा है, मैं कोई भी शासन नहीं चलने देता। मतलब इस बेवकूफ़ को खुद नहीं पता कि ये क्या कहना चाह रहा है। पहले कह रहा है कि अगर मैं राजा होता और बाद में कह रहा है कि सिंपल लिविंग होनी चाहिए, कोई भी राजा नहीं होता। तो इसे तो खुद नहीं पता क्या कह रहा है ये। गोंजालो इनकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता, वो अपनी मौज में लगा हुआ है और सपने देख रहा है और कहता है कि अगर मैं इस आइलैंड का राजा होता ना तो कोई भी इंसान ज़्यादा मेहनत नहीं करता, सिंपल लिविंग होती, नेचर हमें सब कुछ दे देता, पैसे कमाने का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता, जो हमें खाने पीने का सामान होता है सब नेचर से मिल जाता। सेबेस्टियन कहता है और शादी का क्या होता? एंटोनियो कहता है कि अगर शादी नहीं हुई, खाली लोग रहे तो फिर तो सभी लोग प्रोस्टिट्यूट बन जाते। गोंजालो अपनी धुन में लगा रहता है और कहता है कि अगर मैं राजा बनूंगा तो बहुत अच्छा वक्त ले आऊँगा। सेबेस्टियन कहता है खुदा ही बचाए ऐसे राजा से। एंटोनियो कहता है जियो मेरे गोंजालो जियो, बहुत बढ़िया। अलोंसो कहता है यार प्लीज़ मुझसे बात मत करो, मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ। गोंजालो कहता है कि सर मैं सेबेस्टियन और एंटोनियो की बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ, ये लोग कुछ भी बोलते रहते हैं, मैं तो इसलिए ऐसी बातें कर रहा हूँ ताकि आपको हंसी आ सके, आप थोड़ा खुश हो सको। ये बचकानी बेवकूफ़ियों वाली बातें सिर्फ आपको हंसाने के लिए कर रहा हूँ। एंटोनियो कहता है हाँ हाँ हम तो बहुत हंसे हैं तुम्हारी बातों के ऊपर। गोंजालो कहता है ठीक है हंसते रहो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा लगता है कि शायद अब गोंजालो को थोड़ा गुस्सा आ गया है। गोंजालो एंटोनियो और सेबेस्टियन पर टॉन्ट मारता है यहाँ पर और कहता है कि तुम दोनों तो इतने ताकतवर हो, इतने बहादुर हो कि चांद की डायरेक्शन को भी चेंज कर दोगे, तुम्हारे लिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है, तुम चाहो तो चांद की डायरेक्शन को भी चेंज कर दोगे। इसी दौरान यहाँ पर क्या होता है, Ariel आ जाता है और Ariel अपना म्यूज़िक चला देता है। एंटोनियो कहता है यार तुम तो बुरा मान गए, मजाक ही तो कर रहे थे तुम्हारे साथ, बुरा मत मानो। गोंजालो कहता है कि मैं भी तुम्हारी बातों का कोई बुरा नहीं मान रहा हूँ, मैं इतना कमज़ोर नहीं हूँ कि तुम्हारी बातों से अपना टेम्पर लूज़ कर दूँ। और इसी दौरान गोंजालो को नींद आने लगती है।
एंटोनियो कहता है चलो ठीक है, सो जाओ अब, चलो सो जाओ। दरअसल यहाँ पर हुआ क्या है, Ariel का म्यूज़िक सुनकर सभी लोगों को नींद आने लगती है और सभी लोग सो जाते हैं। सेबेस्टियन और एंटोनियो होते हैं सिर्फ जिन्हें नींद नहीं आती, वो लोग नहीं सोते, बाकी सभी लोग सो जाते हैं। अलोंसो भी कहता है कि पता नहीं इतनी नींद क्यों आ रही है मुझे, मैं तो चाहता हूँ कि थोड़ी देर सो जाऊँ ताकि मेरी टेंशन ख़त्म हो जाए, मेरा माइंड थोड़ा सा रिलैक्स हो सके। सेबेस्टियन कहता है जी सर, ये बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, प्लीज़ थोड़ी देर सो जाओ। एंटोनियो भी कहता है जी सर, आप सो जाइए, सेबेस्टियन और मैं जागे हुए हैं और आपके हम लोग रक्षा करेंगे, पूरी निगरानी रखेंगे आपकी, आराम से सो जाओ। इसके बाद अलोंसो भी सो जाता है। सेबेस्टियन कहता है कि एकदम से सभी लोग सो गए यार, ये क्या हुआ? एंटोनियो कहता है कि शायद मौसम की वजह से ऐसा हुआ है, इस आइलैंड का क्लाइमेट ही ऐसा होगा कि सभी लोग सो गए। सेबेस्टियन कहता है कि अगर क्लाइमेट की वजह से ऐसा हुआ है तो फिर हम क्यों नहीं सोए, मुझे तो कोई नींद नहीं आई, मैं भी तो इसी आइलैंड के ऊपर हूँ। एंटोनियो कहता है हाँ, नींद तो मुझे भी नहीं आ रही, ऐसा लगता है कि इन सभी के ऊपर कोई बिजली विजली कड़की है जो ये लोग सभी एक साथ एकदम से सो गए, लेकिन मुझे तो लग रहा है कि ये तुम्हारे लिए एक सुनहरा मौका है सेबेस्टियन, मैं तुम्हारे सर पर राजा का ताज देख रहा हूँ, ताज लगा हुआ देख रहा हूँ तुम्हारे ऊपर राजा का। एंटोनियो के कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि तुम अलोंसो को जान से मार दो ताकि नेपल्स के राजा तुम बन जाओ, लेकिन यहाँ पर सेबेस्टियन उसकी बातों को समझेगा नहीं। एंटोनियो घुमा फिरा कर बातें कर रहा है। अच्छा एक चीज़ और है, एंटोनियो को लगता है कि अलोंसो का बेटा मर चुका है, तो अगर अलोंसो भी मर गया तो फिर नेपल्स का राजा कौन बनेगा? नेपल्स का राजा बनेगा सेबेस्टियन, क्योंकि वो अलोंसो का भाई है। तो सेबेस्टियन एंटोनियो से कहता है क्या हुआ एंटोनियो, नींद में हो क्या, कैसी बातें कर रहे हो? एंटोनियो कहता है क्या तुम सुन नहीं पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? सेबेस्टियन कहता है कि मैं तुम्हारी बातें सुन रहा हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि तुम अभी नींद में हो, अजीब अजीब बातें कर रहे हो यार। एंटोनियो कहता है सेबेस्टियन तुम्हारे पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करो। सेबेस्टियन को लगता है कि एंटोनियो सो चुका है और नींद में बोल रहा है, उसके समझ नहीं आ रहा है कि वो कहना क्या चाह रहा है। एंटोनियो कहता है कि मेरी बात को मजाक में मत लो सेबेस्टियन, मैं बहुत सीरियस हूँ। सेबेस्टियन कहता है कि मैं तो रुके हुए पानी की तरह हूँ, ज़िंदगी में कोई तरक्की नहीं हुई, जैसा पहले था वैसे ही अब हूँ, और तुम मेरे सर के ऊपर ताज लगा हुआ देख रहे हो। मैं तो रुके हुए पानी की तरह हूँ, जैसा पहले था वैसा ही हूँ, तुम मेरे सर पे ताज लगा हुआ क्यों देख रहे हो? एंटोनियो कहता है चलो अब मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ा जाता है।
सेबेस्टियन कहता है हाँ हाँ मुझे बताओ ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ते हैं। एंटोनियो कहता है कि ज़्यादातर लोग आलस की वजह से मौका गंवा देते हैं। आज तुम्हारे पास बहुत अच्छा मौका है राजा बनने का, आलस की वजह से इस मौके को मत गंवाना। सेबेस्टियन कहता है कि तुम बोलते रहो, तुम्हारी बातें सुनकर मुझे सीखने को मिल रहा है। मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि तुम मुझे बेहतर इंसान बना दोगे। एंटोनियो गोंजालो की तरफ इशारा करता है और कहता है कि गोंजालो के मरने से किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बेकार इंसान है, बहुत बोलता रहता है, इसे कोई याद नहीं रखेगा। इसने बहुत कोशिश करी राजा को ये समझाने की कि उसका बेटा अभी ज़िंदा है, लेकिन सच्चाई ये है कि फर्डिनेंड मर चुका है। सेबेस्टियन कहता है हाँ, मुझे भी ऐसा लगता है कि फर्डिनेंड डूबकर मर चुका है। एंटोनियो कहता है कि अब तुम्हारे पास बहुत बड़ा मौका है, फर्डिनेंड मर चुका है, बहुत बड़ा मौका है तुम्हारे पास। सेबेस्टियन कहता है हाँ, वो मर चुका है, अभी तक सेबेस्टियन समझ नहीं पाया है। तो एंटोनियो कहता है अच्छा मुझे एक बात बताओ, अलोंसो के बाद नेपल्स का राजा कौन बनेगा? सेबेस्टियन कहता है क्लैरिबल बनेगी, क्लैरिबल अलोंसो की बेटी है। तो अभी तक सेबेस्टियन के समझ में नहीं आया, मुझे लगता है कि वो इतना ज़्यादा चालाक नहीं है, क्योंकि एंटोनियो उसको बार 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 हिंट दे रहा है, लेकिन अभी तक वो एंटोनियो की बात तक नहीं पहुंचा। इसके बाद एंटोनियो कहता है कि क्लैरिबल तो बहुत दूर रहती है यार अफ्रीका में, पॉसिबल ही नहीं है उसका इतनी दूर नेपल्स में आना और राज करना। सेबेस्टियन कहता है क्या बात कर रहे हो तुम, अलोंसो के बाद क्लैरिबल ही शासन करेगी, क्लैरिबल का ही राइट है। एंटोनियो कहता है कि क्लैरिबल तो नहीं बन सकती अलोंसो के बाद, क्योंकि वो बहुत दूर रहती है और यहाँ पर जितने भी लोग सो रहे हैं ये लोग इतने काबिल नहीं हैं कि नेपल्स को संभाल सकें, इनसे भी काबिल लोग हैं जो नेपल्स को चला सकते हैं। दोबारा से हिंट दे रहा है यहाँ पर, क्या कह रहा है कि अलोंसो इतना काबिल नहीं है, क्योंकि अलोंसो लेटा हुआ है ना, तो वो कहता है कि अलोंसो इतना काबिल नहीं है, तुम ज़्यादा काबिल हो। ये देखो गोंजालो इतना बोलता है इतना बोलता है, लेकिन किसी काम का नहीं है। अब यहाँ पर सेबेस्टियन समझ जाता है। सेबेस्टियन कहता है कि मैं समझ रहा हूँ तुम्हारी बातों को, मुझे मालूम है कि तुमने अपने भाई Prospero को हटा दिया था रास्ते से। एंटोनियो कहता है हाँ देखो देखो अब मैं कितना अच्छा लग रहा हूँ, इस कॉस्ट्यूम में कितना अच्छा लग रहा हूँ मैं। पहले तो मैं नौकर जैसा था, लेकिन अब देखो कितनी तरक्की कर ली मैंने। सेबेस्टियन कहता है वो बात तो ठीक है, लेकिन क्या तुम्हें अंदर से बुरा नहीं लगता? क्या तुम्हें अंदर से आवाज़ नहीं आती कि तुमने गलत किया है? एंटोनियो कहता है कि कोई आवाज़ ववाज़ नहीं आती, पावर के आगे कुछ नहीं है, पावर सबसे पहले है, ये सब फालतू की बातें मत करो।
तुम्हारा भाई और गोंजालो दोनों यहाँ पर लेटे हुए हैं, मैं अपनी तलवार से अलोंसो को मार देता हूँ और तुम अपनी तलवार से गोंजालो को मार दो। क्योंकि गोंजालो बहुत लॉयल है अलोंसो का, तो गोंजालो को भी मारना पड़ेगा। सेबेस्टियन कहता है, ठीक है, बहुत अच्छा आइडिया तुम्हारा, ऐसा करने से मैं नेपल्स का बादशाह बन जाऊंगा और फिर तुम्हें कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि एंटोनियो और अलोंसो के बीच में एक डील हुई थी। अलोंसो ने Prospero को बाहर निकालने में एंटोनियो की मदद करी थी, तो बदले में एंटोनियो कुछ पैसे अलोंसो को देता है। तो सेबेस्टियन कहता है कि जब मैं राजा बन जाऊंगा नेपल्स का तो तुम्हें कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा। एंटोनियो कहता है चलो ठीक है, साथ में तलवार निकालते हैं, मैं अलोंसो को मारता हूँ, तुम गोंजालो को मार दो। इसी दौरान क्या होता है, Ariel गोंजालो के पास में आता है और कहता है कि मुझे मेरे मास्टर Prospero ने भेजा है, तुम खड़े हो जाओ, तुम्हें मारने की कोशिश की जा रही है, सावधान हो जाओ, सावधान हो जाओ। एंटोनियो कहता है चलो काम ख़त्म करते हैं, लेकिन यहाँ पर एकदम से गोंजालो की आंख खुल जाती है और वो चीखने चिल्लाने लगता है, राजा को बचाओ, राजा को बचाओ, ए खुदा राजा को बचाओ। गोंजालो की आवाज़ सुनकर सभी लोगों की आंख खुल जाती है। अलोंसो कहता है क्या हो रहा है यहाँ पर? गोंजालो भी कहता है क्या हुआ, क्या मैटर है जो तुम लोग तलवार निकाले खड़े हो? अब सेबेस्टियन और एंटोनियो के समझ में नहीं आता कि वो क्या करें, क्या बोलें। सेबेस्टियन बात को घुमाने की कोशिश करता है और कहता है जब तुम सो रहे थे तो मुझे अजीब सी आवाज़ें आ रही थीं, जैसे बुल्स की आवाज़ें होती हैं, शेर की आवाज़ें होती हैं, उस तरह की आवाज़ें आ रही थीं, तो इसलिए हम लोग तलवार निकाल कर अलर्ट खड़े हुए थे। अलोंसो कहता है अच्छा, लेकिन मुझे तो कोई आवाज़ नहीं आई। एंटोनियो कहता है हाँ हाँ, मुझे भी सुनाई दी थी आवाज़, और इतनी तेज़ आवाज़ थी कि राक्षस का दिल भी घबरा जाए, इतनी तेज़ आवाज़ थी कि अर्थक्वेक आ जाए। ऐसा लगता है शेरों का पूरा झुंड था, बहुत सारे शेरों की आवाज़ थी। अलोंसो गोंजालो से पूछता है कि क्या तुम्हें कुछ सुनाई दिया था? गोंजालो कहता है नहीं, मुझे तो कोई ऐसी आवाज़ सुनाई नहीं दी, लेकिन हाँ ऐसा ज़रूर लग रहा था कि कोई मेरे कान में आकर कुछ कह रहा हो। और जैसे ही उसने मेरे कान में कुछ कहा मेरी आंख खुल गई और मैंने इन दोनों की तलवार निकाले खड़ा देखा इन्हें। मुझे लगता है कि हमें यहाँ से चलना चाहिए और अपनी तलवार निकाल लेनी चाहिए, हो सकता है कि आसपास कोई ख़तरा हो। अलोंसो कहता है चलो ठीक है, यहाँ से चलते हैं और किसी दूसरी जगह पर जाकर फर्डिनेंड को ढूंढते हैं। गोंजालो कहता है कि ये लोग कह रहे हैं कि शेर की आवाज़ें आ रही हैं, जानवरों की आवाज़ आ रही हैं, तो मैं दुआ करता हूँ कि फर्डिनेंड सही सलामत हो, उसे कोई भी जानवर नुकसान ना पहुँचाए। इसके बाद वो लोग वहाँ से जा रहे होते हैं। Ariel कहता है कि अब मेरे लॉर्ड Prospero को पता लगेगा कि मैंने कितना अच्छा काम किया है। अब अलोंसो अपने बेटे फर्डिनेंड से मिलेगा।
Act two scene two में Caliban Prospero का काम कर रहा होता है और Prospero को बहुत बुरा भला बोल रहा है। Caliban को Prospero बिल्कुल नहीं पसंद। वो कहता है कि Prospero को दुनिया की सारी बीमारियाँ हो जाएँ, जितनी भी बीमारियाँ हैं दुनिया में वो सब Prospero को हो जाएँ, और मैं तब तक बद्दुआ करूँगा Prospero के लिए जब तक ये मुझसे काम करवाना बंद नहीं करेगा। दरअसल होता क्या है कि Prospero ने अपनी कुछ आत्माएँ छोड़ रखी होती हैं। जब भी कभी Caliban अच्छे से काम नहीं करता तो फिर वो स्पिरिट्स Caliban को पनिश करती हैं। कभी वो स्पिरिट्स लंगूर बन जाती हैं, कभी डॉग बन जाती हैं, कभी भालू बन जाती हैं, कभी भेड़िया बन जाती हैं और Caliban को पनिश करती हैं। अगर वो अच्छे से काम नहीं करता ना तो उसे पनिश करती हैं। तो Caliban कहता है कि जब तक Prospero मुझे परेशान करता रहेगा तब तक मैं इसे ऐसे ही कर्स करूँगा। इसी दौरान एक न्यू कैरेक्टर की एंट्री होती है जिसका नाम है ट्रिनक्यूलो। मैं आपको बता दूं ट्रिनक्यूलो एक जेस्टर है। जेस्टर मतलब जो drama में ऑडियंस को हंसाने का काम करता है, कॉमेडी क्रिएट करता है, उसे जेस्टर कहते हैं। तो ट्रिनक्यूलो अलोंसो के महल में काम करता है और बहुत ही मजाकिया इंसान है और जंगल में भटक रहा होता है। उसी जहाज़ में आया है ये जिस जहाज़ में अलोंसो आया था। तो ट्रिनक्यूलो कहता है कि ऊपर बादल गरज रहे हैं, बिजली कड़क रही है बहुत ज़्यादा, तूफान आने वाला है, मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं। अब होता क्या है, ट्रिनक्यूलो बिजली से बचने के लिए ना एक जगह पर चला जाता है और वहीं पर Caliban भी होता है। Caliban ने अपने आप को कपड़े से ढक रखा होता है ताकि बिजली से वो बच जाए। तो जब ट्रिनक्यूलो देखता है Caliban को तो उसे समझ नहीं आता कि ये क्या चीज़ है, इंसान है, राक्षस है, जानवर है, मछली है, क्या है ये, क्या है ये अजीब सा। मैंने आपको बताया था कि Caliban ने अपने आप को ढक रखा होता है तो Caliban पूरी तरह से दिखाई नहीं दे रहा होता और ट्रिनक्यूलो को लगता है कि ये कोई मछली है। Caliban को मछली समझता है। ट्रिनक्यूलो सोचता है कि इस अजीब से दिखने वाले प्राणी को अगर मैं बंद करके अपने शहर में ले जाऊं तो मैं तो बहुत मोटा पैसा कमा सकता हूं, लोग इसे देखने के लिए आएंगे और मेरा बिजनेस हो जाएगा, इसे दिखाने के पैसे लूँगा लोगों से। लेकिन ये पता नहीं ज़िंदा भी है या नहीं। एकदम से क्या होता है, बिजली कड़कती है वहाँ पर और ट्रिनक्यूलो भी Caliban के कपड़े में जाकर छुप जाता है। इस तरह के सीन्स डालकर ना ऑडियंस को हंसाने की कोशिश की जाती है। तो इसी दौरान क्या होता है, एक और नए करेक्टर की एंट्री होती है जिसका नाम है स्टेफेनो। स्टेफेनो भी ट्रिनक्यूलो की तरह अलोंसो का एक एम्प्लॉय है और ये भी जंगल में भटक रहा होता है। स्टेफेनो ज़्यादातर शराब के नशे में रहता है और ये अलोंसो के महल में बटलर है। अब बटलर किसे कहते हैं? देखो महल में बहुत सारे नौकर होते हैं, एक नौकर तो होगा नहीं राजा का, बहुत सारे नौकर होंगे। तो उन बहुत सारे नौकर के ऊपर जो एक सर्वेंट होता है उसे कहते हैं बटलर। बात आ रही है समझ में? महल के जितने भी सर्वेंट्स होते हैं वो बटलर के अंडर काम करते हैं। बटलर उन सब पर निगरानी रखता है कि काम सही से हो रहा है या नहीं हो रहा।
बटलर होता है सीनियर मेल सर्वेंट। तो स्टेफेनो का काम था अलोंसो की शराब का ध्यान रखना, और ये ज़्यादातर नशे में रहता है, खूब शराब पीता है। तो नशे में कहता है स्टेफेनो कि अम, मैं बच गया, बच गया मैं समुंदर से, यहाँ ज़मीन पर मरूंगा मैं तो। स्टेफेनो खूब शराब पी रहा है और नशे में गाना गा रहा है, झूम रहा है और बता रहा है कि कैसे तूफ़ान आया और कैसे वो इस आइलैंड के ऊपर पहुंच गया। अब देखो यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही ट्रिनकिलो Caliban के कपड़े में घुसता है, Caliban को लगता है कि Prospero ने कोई स्पिरिट को भेजा है उसे पनिश करने के लिए। उसे लगता है ट्रिनकिलो Prospero की कोई स्पिरिट है। तो Caliban कहता है कि मुझे परेशान मत करो। अब यहाँ पर आ जाता है स्टेफेनो। स्टेफेनो कहता है कि कपड़े के अंदर क्या हो रहा है। देखो कपड़े में Caliban और ट्रिनकिलो दोनों होते हैं, उनके चेहरे नहीं दिख रहे होते। तो स्टेफेनो कहता है कि ये कपड़े में क्या हो रहा है। स्टेफेनो को कपड़े के नीचे चार पैर दिखाई दे रहे होते हैं, तो उसके समझ नहीं आ रहा कि ये क्या चीज़ है जिसके चार पैर हैं, ये क्या प्राणी है अजीब सा जो हिल रहा है। अभी तो मैं तूफ़ान से बचकर आया हूँ और यहाँ पर मुझे ये अजीब सा प्राणी मिल गया जिसके चार पैर हैं। Caliban को भी ये गलत फहमी हो गई है कि ट्रिनकिलो Prospero की स्पिरिट है। तो Caliban भी चिल्ला रहा है कि मुझे परेशान मत करो, मुझे परेशान मत करो। स्टेफेनो कहता है कि ये चार पैर का अजीब सा प्राणी हमारी लैंग्वेज कैसे बोल रहा है, ये तो हमारी लैंग्वेज बोल रहा है। चलो एक काम करता हूँ, इस प्राणी को अपने शहर ले जाता हूँ और फिर अपना बिजनेस खोलूँगा, लोगों से पैसे लूँगा इस प्राणी को दिखाने के। जो आइडिया ट्रिनकिलो का आया था वही सेम आइडिया स्टेफेनो को भी आता है। तो Caliban कहता है कि प्लीज़ मुझे परेशान मत करो, मैं अपना काम बहुत अच्छे से करूँगा, टाइम से पहले लकड़ी लेकर आऊँगा। स्टेफेनो कहता है कि ये प्राणी क्या अजीब अजीब बातें कर रहा है, लगता है ये पागल है, मेंटल है, इसको दिमागी दौरा पड़ रहा है, इसका इलाज शराब है, दारू पिलाता हूँ इसको, अभी ठीक हो जाएगा, सब पागलपन ख़त्म हो जाएगा इसका दारू पीकर। Caliban बेचारा चिल्लाया जा रहा है कि Prospero ने स्पिरिट को भेज दिया, मुझे परेशान कर रहा है। स्टेफेनो कहता है ये ले पी इसे, इसे पीने से तेरी सारी घबराहट, कांपना, डरना सब कुछ निकल जाएगा। अब देखो होता क्या है, ट्रिनकिलो स्टेफेनो की आवाज़ को सुन लेता है और कहता है कि इस आवाज़ को तो मैं जानता हूँ, पर ये ज़िंदा कैसे बच गया, इसे तो समुंदर में डूबकर मर जाना चाहिए था। तो ट्रिनकिलो बुड़बुड़ा रहा होता है और स्टेफेनो ट्रिनकिलो की बुड़बुड़ाहट को सुन लेता है। स्टेफेनो कहता है टांगे चार और आवाज़ें दो, ये तो बहुत ही अजीब मॉन्स्टर है, एक ही प्राणी में दो अलग अलग आवाज़ें आ रही हैं।
चलो कोई नहीं, मैं पूरी बॉटल पिला देता हूँ। दूसरी तरफ़ से जो आवाज़ आ रही है ना, वहाँ पर भी दारू पिला दूँगा। ट्रिनकिलो एकदम से बोलता है, स्टेफेनो! स्टेफेनो एकदम डर जाता है और कहता है कि यार इसे मेरा नाम कैसे पता है मॉन्स्टर को? ट्रिनकिलो अंदर से ही बोलता है कि स्टेफेनो, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, घबराने की कोई बात नहीं है। स्टेफेनो कहता है कि अगर तुम वाकई ट्रिनकिलो हो तो फिर बाहर आओ, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। और तुम इस आइलैंड के ऊपर पहुँच कैसे गए? मैंने तो सोचा था कि तुम मर गए होंगे। ट्रिनकिलो कहता है कि पानी में जो तूफ़ान आया था, उससे तो मैं बच गया था। और यहाँ पर बिजली कड़क रही थी तो बिजली से बचने के लिए मैं इस कपड़े में आकर छुप गया। अब बताओ मुझे, अगर बिजली नहीं कड़क रही, तूफ़ान बंद हो गया तो फिर मैं बाहर आ जाता हूँ। स्टेफेनो कहता है कि मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, तुम बाहर आओ। अच्छा मैं आपको बता दूँ, स्टेफेनो ने Caliban को शराब पिला दी है। तो Caliban हो गया है एकदम टल्ली, उसने अपने सेंसेस खो दिए हैं। Caliban कहता है, क्या गजब चीज़ है ये, क्या गजब चीज़ है। स्टेफेनो तो गॉड है, हेवन से लेकर पिलाया है मुझे इसने, हेवन से लेकर आया है, ये तो गॉड है। अब स्टेफेनो ट्रिनकिलो को बताएगा कि वो तूफ़ान से कैसे बचा। स्टेफेनो कहता है कि सेलर्स ने शराब के बैरल पानी में फेंका था और मैं उस पर चढ़कर आ गया। बैरल कुछ इस तरह का होता है। तो कहता है कि बैरल तो कहता है कि बैरल जब पानी में फेंका, समुंदर में फेंका, तो मैं इसके ऊपर बैठकर इस आइलैंड के किनारे तक आ गया। Caliban अपनी अलग धुन में लगा हुआ है। वो कहता है कि ये तो कुछ अलग ही चीज़ है, इस दुनिया की तो मुझे ये लग ही नहीं रही है, कहीं और से ही इसने कुछ लाकर पिलाया है मुझे। ठीक है, तो अब स्टेफेनो ट्रिनकिलो से पूछता है कि तुम कैसे बचे। ट्रिनकिलो कहता है कि मैं तो बत्तख की तरह तैर कर आ गया। ट्रिनकिलो स्टेफेनो से पूछता है कि क्या तुम्हारे पास और शराब है? स्टेफेनो कहता है कि हाँ हाँ, मैंने गुफा के पास छुपा कर रख रखी है। Caliban अपनी मौज में लगा हुआ है और नशे में बोले जा रहा है, बोले जा रहा है, मुझे तो लगता है कि ये हेवन से आई है। स्टेफेनो भी बड़ा मज़ेदार इंसान है, मौज लेने वाला इंसान है, और वो मज़े लेता है और कहता है कि मैं चाँद से आया हूँ। Caliban कहता है अच्छा हाँ मैंने चाँद पर देखा तो था, मेरे साथियों ने चाँद पर दिखाया था मुझे, वहाँ पर एक डॉग भी था, वाइल्ड ग्राउंड था वहाँ पर, आप वहीं से आए हो क्या? स्टेफेनो कहता है अरे हाँ वहीं से तो आया हूँ मैं। ट्रिनकिलो कहता है कि मैं तो इस मॉन्स्टर को पता नहीं क्या समझ रहा था, ये तो बड़ा ही कमज़ोर सा मॉन्स्टर निकला। Caliban कहता है कि तुम मेरे गॉड बन जाओ, बस मुझे शराब देते रहना, मैं तुम्हें पूरा आइलैंड घुमाऊंगा, तुम्हें बताऊंगा कौन सी लैंड फर्टाइल है, कौन सी लैंड बैरन है, बस शराब देते रहना मुझे, मैं तुम्हारे पैरों को चूमूंगा, तुम्हें राजा बना दूंगा। स्टेफेनो कहता है ठीक है फिर यहाँ पर आओ, झुको और मेरे पैरों में पड़ जाओ। ट्रिनकिलो ये देखकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है और कहता है कि ये कैसा मॉन्स्टर है भाई। स्टेफेनो Caliban से कहता है आओ आओ मेरे पैर चूमो।
ट्रिनकिलो कहता है कि ये बेचारा मॉन्स्टर नशे में है और Caliban अपनी धुन में लगा हुआ है और वो कहता है कि अगर तुम मुझे शराब दोगे तो मैं तुम्हें बेरीज दिखाऊंगा, बढ़िया बढ़िया खाना दिखाऊंगा तुम्हें, अम, मैं तुम्हारे लिए मछली लेकर आऊँगा, तुम्हारे सारे काम करूँगा, आग जलाने के लिए लकड़ी लेकर आऊँगा। अभी मेरा लॉर्ड Prospero बना हुआ है, बस तुम Prospero से आज़ाद करवा दो मुझे, फिर तो मैं तुम्हें ही अपना लॉर्ड बना लूँगा, तुम्हारा सारा काम करूँगा। ट्रिनकिलो कहता है ये बेवकूफ़ नशे में पता नहीं क्या क्या बोले जा रहा है। Caliban कहता है कि मैं तुम्हें बताऊंगा कि क्रैब्स कहाँ पर होते हैं और मैं अपने बड़े बड़े नाखूनों से ख़ुद पीनट्स को निकालूंगा तुम्हारे लिए, तुम्हारी पूरी केयर करूंगा, अच्छे से अच्छा खाना लेकर आऊँगा तुम्हारे लिए, तुम्हें बताऊंगा कि यहाँ पर तुम्हें बढ़िया मछलियाँ कहाँ मिलेंगी, ठीक है, सब बताऊंगा तुम्हें कहाँ बढ़िया बढ़िया खाना मिलता है, सब बताऊंगा, बस तुम मुझे शराब देते रहना और मुझे मेरे मॉन्स्टर Prospero से आज़ाद करवा दो, फिर तुम ही मेरे मास्टर बन जाओगे। स्टेफेनो कहता है ठीक है, अब तुम कुछ बोलोगे नहीं, बिना कुछ बोले हमें जगहें दिखाओ, हमें घुमाओ ये आइलैंड। Caliban कहता है हाँ हाँ आओ आओ दिखाता हूँ मैं आपको, पूरा आइलैंड दिखाता हूँ। Caliban बहुत ज़्यादा खुश है, वो सोच रहा है कि अब मुझे Prospero की कोई ग़ुलामी नहीं करनी पड़ेगी, कोई काम नहीं करना पड़ेगा। कभी Prospero के लिए मछली लेकर आओ, कभी आग जलाने के लिए लकड़ी लेकर आओ, कभी बर्तन धो, कभी ये करो कभी वो करो, अब मुझे कोई भी काम नहीं करना पड़ेगा। मुझे तो अब बहुत अच्छा मास्टर मिल गया है जो मुझे शराब देता है, अब मैं आज़ाद हूँ, आज़ादी आज़ादी आज़ादी। स्टेफेनो कहता है मॉन्स्टर हमें जगहें दिखाओ, ये आइलैंड घुमाओ हमें, और यहीं पर हमारा act 2 scene 2 ख़त्म हो जाता है। Act 3 scene 1 में Shakespeare ने रोमांटिक एलिमेंट्स डालने की कोशिश की है। यहाँ पर फर्डिनेंड और Miranda एक दूसरे से प्यार भरी बातें करेंगे। तो अब होता क्या है कि फर्डिनेंड मजदूरी कर रहा होता है। आपको याद होगा Prospero ने फर्डिनेंड को फ्रीज कर दिया था। तो अब फर्डिनेंड Prospero की कैद में है और Prospero के लिए मजदूरी कर रहा है। ये सब Prospero इसलिए कर रहा है ताकि फर्डिनेंड और Miranda के बीच में प्यार बढ़ सके। तो फर्डिनेंड लक्कड़ उठा रहा होता है, बड़े बड़े जो लक्कड़ होते हैं ना, लकड़ी होती है, उसको उठा रहा होता है और मजदूरी कर रहा होता है और कहता है कि ये काम मेरे किसी काम का नहीं है, मतलब मुझे इस काम से कुछ सीखने को नहीं मिल रहा, बेकार काम है बिल्कुल। लेकिन कभी-कभी बेकार काम के पीछे भी बड़ा कॉज होता है। काम तो बहुत बेकार है, कोई फ़ायदा नहीं है, कुछ सीखने को नहीं मिल रहा इस काम से, लेकिन ये काम करके मुझे Miranda का चेहरा देखने को मिल रहा है।
और Miranda की वजह से मुझे इतना बेकार काम भी अच्छा लगने लगा है। फर्डिनेंड कहता है कि जितना खड़ूस Prospero है ना, Miranda उतनी ही ज़्यादा स्वीट है। इसी दौरान क्या होता है, Miranda वहाँ पर आ जाती है। और मैं आपको बता दूँ, Prospero दूर खड़ा हुआ ये सब देख रहा होता है, दोनों को देख रहा होता है कि ये किस तरह से बातें कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं। तो फर्डिनेंड को यूँ मजदूरी करते हुए देखकर Miranda को बड़ी तकलीफ़ हो रही है और वो कहती है कि मैं दुआ करती हूँ कि इन बड़े बड़े लक्कड़ों पर बिजली कड़क जाए और आग लग जाए। मैं नहीं चाहती कि तुम इस तरह से मजदूरी करो, तुम इस काम के लिए नहीं बने हो फर्डिनेंड, तुम तो एक राजकुमार हो। अच्छा सुनो मेरी बात, मेरे फादर अभी पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई में बहुत ज़्यादा बिजी हैं, तो उनका पूरा ध्यान वहीं पर होगा, यहाँ पर नहीं होगा, और वो लगभग तीन घंटे पढ़ाई करेंगे, तो तुम तीन घंटे तक रेस्ट करो, आराम करो। फर्डिनेंड कहता है नहीं नहीं, मुझे जो काम मिला है उस काम को मैं सूरज डूबने से पहले ख़त्म करना चाहता हूँ। अगर काम ख़त्म नहीं किया तो फिर Prospero मुझे पनिश करेगा। Miranda कहती है अच्छा तो फिर एक काम करते हैं, तुम आराम से यहाँ पर बैठ जाओ, तुम्हारा काम मैं कर देती हूँ। फर्डिनेंड कहता है नहीं, तुम कैसे ये मजदूरी कर सकती हो? तुमसे काम करवाने से बेहतर है कि मेरी सारी मसल्स काम कर कर के टूट जाएं, मेरी कमर टूट जाए। मतलब कहना चाह रहा है कि मैं अपनी आखिरी सांस तक काम करूँगा, लेकिन तुमसे कोई काम नहीं करवाऊँगा, चाहे कितनी ही बुरी हालत हो जाए मेरी, लेकिन तुमसे कोई काम नहीं करवाऊँगा। Miranda कहती है कि ये काम मैं कर सकती हूँ, इतना कोई मुश्किल नहीं है। मुश्किल इसलिए नहीं है क्योंकि मैं दिल से ये काम करना चाहती हूँ, मैं दिल से तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ, इसलिए ये काम मेरे लिए मुश्किल नहीं है। और तुम्हारे लिए ये काम इसलिए मुश्किल है, इसलिए बोरिंग है क्योंकि तुम्हें ये काम बेकार लग रहा है, इसलिए तुम्हें मुश्किल लग रहा है ये काम, और मैं दिल से करना चाहती हूँ तो मुझे ये काम आसान लग रहा है। देखो जब कोई काम ज़बरदस्ती करते हो ना आप, आपका मन नहीं होता, तो वो काम आपको मुश्किल लगने लगता है। तो यहाँ पर Miranda यही समझा रही है फर्डिनेंड को। Prospero दूर खड़ा हुआ देख रहा होता है और कहता है कि इन दोनों को सच्चा प्यार हो गया है। Miranda फर्डिनेंड से कहती है कि तुम बहुत थके हुए लग रहे हो। फर्डिनेंड कहता है ऐसा कुछ नहीं है, तुम मेरे पास में खड़ी हो, थकना कैसा, काहे की थकन, तुम्हारे साथ तो शाम भी सुबह जैसी लगती है। मतलब देखो होता क्या है कि शाम को इंसान थक जाता है, पूरे दिन काम करता है तो थक जाता है, लेकिन सुबह में एकदम फ्रेश, हम लोग एकदम फ्रेश उठते हैं, हमें कोई थकान नहीं लगती। तो यही बोल रहा है कि तुम्हारे साथ तो मेरी शाम भी सुबह जैसी है। मतलब क्या है कि मैं शाम को भी एकदम फ्रेश रहता हूँ, सुबह जितना फ्रेश रहता हूँ, क्योंकि तुम मेरे साथ हो।
और फिर फर्डिनेंड Miranda से उसका नाम पूछता है। Miranda ने अभी तक फर्डिनेंड को अपना नाम नहीं बताया था और फर्डिनेंड Miranda को मिस्ट्रेस बोल रहा था। तो वो कहती है कि मेरा नाम Miranda है। हालांकि Prospero ने मना किया था Miranda से कि तुम अपना नाम मत बताना फर्डिनेंड को, लेकिन Miranda ने अपने प्रॉमिस को तोड़ दिया और अपना नाम बता दिया। फर्डिनेंड कहता है कि बहुत अच्छा नाम है, मैं बहुत सारी लड़कियों के साथ में रहा हूँ, क्योंकि राजकुमार था तो राजकुमार के आगे पीछे तो बहुत सारी लड़कियाँ रहती हैं। तो वो कहता है कि मैंने बहुत सारी लड़कियों को देखा है और अगर मैं उन सभी लड़कियों की क्वालिटीज़ को तुम्हारे साथ कंपेयर करूं तो तुम उन सभी लड़कियों से बेहतर हो, उन सबसे बढ़कर हो, क्योंकि उन लड़कियों में जितनी क्वालिटीज़ थीं उतनी कमियां भी थीं, लेकिन तुम पहली लड़की हो जिसमें मुझे सिर्फ क्वालिटीज़ दिख रही हैं, कोई कमी नहीं दिख रही। Miranda कहती है कि मैंने आज तक किसी भी लड़की को नहीं देखा, तो मुझे नहीं पता कि कौन कितना खूबसूरत होता है, क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं, और मेल में भी मैंने सिर्फ अपने फादर और Caliban को ही देखा था। तुम पहले मर्द हो जिसे मैंने देखा है और अब तुम ही मेरे लवर रहोगे। मैंने तुमसे ही प्यार किया है और अब मुझे किसी को नहीं देखना। तुम्हारे साथ सारी ज़िंदगी गुजारना ही मेरे लिए सबसे बड़ी अचीवमेंट होगी। फर्डिनेंड कहता है कि मैं एक राजकुमार था, लेकिन अब मैं एक राजा बन चुका हूँ। दरअसल फर्डिनेंड को लगता है कि उसके फादर अलोंसो मर चुके हैं, तो वो कहता है कि मैं अब राजा हूँ, मुझे तुमसे कहना है कि मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ। Miranda कहती है कि क्या तुम मुझसे प्यार करते हो? इसके बाद हर प्रेमी की तरह फर्डिनेंड भी कस्में खाने लगता है और Miranda को बताने की कोशिश करता है कि वो उससे कितना प्यार करता है। तो फर्डिनेंड कहता है कि इस दुनिया की कसम, हेवन की कसम, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और अगर मैं झूठी कस्में खा रहा हूँ तो मुझसे सब कुछ छिन जाए, जो कुछ भी मैं डिज़र्व करता हूँ वो सब मैं खो दूँ अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो। ये बातें सुनकर Miranda रोने लगती है आंसुओं से। Prospero ये सब देख रहा होता है और बहुत खुश हो रहा था और दुआ करता है कि गॉड इन्हें ब्लेस करे। फर्डिनेंड Miranda के आंसू देखकर पूछता है कि तुम क्यों रो रही हो? Miranda कहती है कि पता नहीं मैं तुम्हारे प्यार के काबिल हूँ भी या नहीं, मैं तुमसे ही शादी करूँगी, तुम्हारी ही वाइफ बनूंगी। अगर तुमने मुझसे शादी कर ली तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर तुमने मुझे रिजेक्ट कर दिया तो फिर मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारी सर्वेंट बनकर रहूँगी। फर्डिनेंड कहता है फ़िक्र मत करो, तुम ही मेरी वाइफ बनोगी। Miranda कहती है अच्छा तो फिर तुम मेरे हस्बैंड हुए है ना? फर्डिनेंड कहता है हाँ बिल्कुल, मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ। Here is my hand, ये रहा मेरा हाथ तुम्हारे लिए। Miranda भी अपना हाथ आगे बढ़ाती है और इसके बाद ये दोनों वहाँ से चले जाते हैं। Prospero दूर से खड़ा हुआ देख रहा होता है, बहुत खुश हो रहा होता है और वो कहता है कि जैसा मैंने प्लान किया था वैसा ही हुआ है, अब मुझे भी चलना चाहिए क्योंकि बहुत सारे काम बचे हैं। और इसी के साथ हमारा act 3 scene 1 ख़त्म हो जाता है।
Act three scene two में स्टेफेनो, ट्रिनकिलो और Caliban तीनों लोग साथ में बैठे होते हैं और स्टेफेनो खूब शराब पी रहा है और कहता है कि मुझे तब तक नहीं टोकना जब तक मैं पूरी शराब ख़त्म ना कर दूँ। पानी नहीं पियेंगे हम लोग, पानी की जगह पे शराब पियेंगे। ट्रिनकिलो कहता है कि इस पूरे आइलैंड पे सिर्फ पांच लोग हैं, तीन तो हम लोग हो गए, स्टेफेनो, ट्रिंकिलो और Caliban, और दो लोग और हैं Prospero और Miranda. हालांकि ट्रिनकिलो ने Prospero को नहीं देखा था, लेकिन Caliban ने Prospero के बारे में बताया था। तो ट्रिनकिलो कहता है कि हम तीनों तो बिल्कुल बेकार हैं, किसी काम के नहीं हैं, और बचे हुए दो लोग भी अगर हमारे जैसे ही हुए तो फिर ये आइलैंड बर्बाद हो जाएगा। स्टेफेनो ट्रिनकिलो से कहता है यार क्या बातें कर रहे हो तुम, ये लो दारू पियो। और स्टेफेनो Caliban से कहता है कि तुम्हारी आंखें सर में क्यों हैं? दरअसल Caliban एक मॉन्स्टर है तो उसकी आंखें जो होती है ना वो थोड़ी ऊपर होती हैं, जहाँ पे सर होता है, फोरहेड होता है, वहाँ पर उसकी आंखें होती हैं। तो ट्रिनकिलो कहता है कि ये एक मॉन्स्टर है तो इसकी आंखें सर में ही होंगी और ये बड़ा डरपोक मॉन्स्टर है। अगर ये बहादुर होता, ख़तरनाक होता तो फिर इसके पीछे पूंछ निकली हुई होती। स्टेफेनो शराब के नशे में अपनी तारीफ़ें करने लगता है और कहता है कि इतना बड़ा तूफ़ान आया और फिर भी समुंदर मुझे डुबा नहीं पाया, तैरता हुआ इस आइलैंड के ऊपर आ गया हूँ और अब Caliban मेरा लेफ्टिनेंट बनेगा। ट्रिनकिलो कहता है लेफ्टिनेंट? लेफ्टिनेंट तो बहुत बड़ी पोस्ट होती है और Caliban का इतना बड़ा स्टैंडर्ड नहीं है कि उसको लेफ्टिनेंट की पोस्ट दी जाए। शराब के नशे में बैठे ये लोग पता नहीं क्या क्या बातें कर रहे हैं। तो स्टेफेनो कहता है नहीं नहीं, Caliban बहुत सही है और काबिल है, लेफ्टिनेंट बनने के पूरा काबिल है। लेकिन ट्रिनकिलो कहता है कि Caliban बहुत झूठ बोलेगा, धोखा देगा तुम्हें। स्टेफेनो Caliban से कहता है कि यार तुम कुछ बोलते क्यों नहीं हो, ट्रिनकिलो तुम्हें इतना बुरा भला बोले जा रहा है, जवाब दो। Caliban कहता है मेरे lord, let me lick your soul, आप मुझे अपने तलवे चाटने दो। मतलब कहना चाह रहा है कि मैं आपको बहुत अच्छे से सर्व करूँगा, आपका ग़ुलाम बन के रहूँगा और बहुत अच्छे से आपको सर्व करूँगा, आपका हर ऑर्डर मानूंगा, लेकिन मैं इस आदमी ट्रिनकिलो का कोई भी ऑर्डर नहीं मानूंगा, ट्रिनकिलो को सर्व नहीं करूँगा, क्योंकि ट्रिनकिलो बहुत ही डरपोक इंसान है। ट्रिनकिलो कहता है झूठे हो तुम, मैं डरपोक नहीं हूँ, बहुत बहादुर हूँ, शराब पीकर कुछ भी बके जा रहे हो, शक्ल देखी है अपनी, मछली जैसी शक्ल है तुम्हारी, तुम्हारे जैसे घिनौने मॉन्स्टर से कोई एक्सपेक्ट भी क्या कर सकता है, तुम तो झूठ बोलोगे ही, तुम आधे मछली जैसे हो और आधे मॉन्स्टर जैसे हो। Caliban स्टेफेनो से शिकायत करता है और कहता है देखिए लॉर्ड, ये आदमी किस तरह से मेरा मजाक उड़ा रहा है, मेरी बेइज्जती कर रहा है। ट्रिनकिलो कहता है कि और क्या कहूँ, तुम हो ही इस लायक। Caliban कहता है स्टेफेनो मैं आपका ग़ुलाम हूँ और आपके ग़ुलाम का मजाक उड़ाया जा रहा है, प्लीज़ आप कुछ करिए।
स्टेफेनो ट्रिनकिलो को डांट लगाता है और कहता है, चुप हो जाओ ट्रिनकिलो, अगर तुमने एक शब्द और कहा तो फिर मैं तुम्हें पास वाले पेड़ में उल्टा टांग दूँगा। ये मॉन्स्टर मेरा सर्वेंट है और तुम इसकी इंसल्ट कर रहे हो। Caliban खुश होकर कहता है thank you Lord मुझे आपसे कुछ कहना था, क्या आप सुनना पसंद करेंगे? स्टेफेनो कहता है हाँ हाँ बताओ, क्या बात है? यहाँ पर इन लोगों की बातें चल रही होती हैं और इसी दौरान क्या होता है, वहाँ पर Ariel आ जाता है। Ariel इनविजिबल है, किसी को दिखाई नहीं देता। तो Caliban स्टेफेनो से कहता है कि मेरा मास्टर Prospero बहुत बेरहम है, चीटर है, उसने धोखे से मुझसे ये पूरा आइलैंड ले लिया। Ariel कहता है, तुम झूठे हो। Ariel किसी को दिखाई नहीं दे रहा, सिर्फ एक आवाज़ सुनाई देती है कि तुम झूठे हो। Caliban को लगता है कि ट्रिनकिलो उसको झूठा बोल रहा है। तो Caliban कहता है, तुम एक बंदर हो ट्रिनकिलो, इस तरह की बातें मत करो, नहीं तो मेरे मास्टर तुम्हें डिस्ट्रॉय कर देंगे, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। स्टेफेनो भी कहता है, ट्रिनकिलो अगर तुमने दोबारा परेशान किया ना Caliban को तो मैं तुम्हारे दांत तोड़ दूंगा। ट्रिनकिलो कहता है, क्यों भाई, क्या हो गया, मैंने तो कुछ नहीं कहा। स्टेफेनो कहता है, चुप रहो, ज़्यादा मत बोलो, तुम बताओ Caliban क्या बात कर रहे थे। Caliban बताता है कि ये आइलैंड मेरा था, लेकिन Prospero ने धोखे से मुझसे ये आइलैंड छीन लिया, तो अब मैं चाहता हूँ कि Prospero से revenge लिया जाए। स्टेफेनो कहता है, ठीक है, मैं लूँगा बदला। Caliban कहता है कि अगर आपने बदला ले लिया तो फिर इस पूरे आइलैंड के बादशाह आप बन जाओगे। स्टेफेनो कहता है, वो बात तो ठीक है, लेकिन मैं Prospero को मारूं कैसे, मैं तो उसे जानता भी नहीं हूँ। क्या तुम मुझे उसके पास में लेकर चल सकते हो? Caliban कहता है, हाँ बिल्कुल लेकर चल सकता हूँ, वैसे भी उसके सोने का टाइम होने वाला है, जैसे ही Prospero सो जाएगा तो आप उसके सर में कील ठोक देना, उसको जान से मार देना। Ariel सारी बातें सुन रहा होता है खड़ा हुआ और कहता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम कुछ नहीं कर पाओगे। Caliban को दोबारा लगता है कि ये बात ट्रिनकिलो ने बोली है। Caliban बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है, क्यों फालतू की बकवास कर रहे हो? स्टेफेनो से कहता है कि आप इसका मुंह तोड़ दो, इसको खूब मारो पीटो और इसकी इसको सूखी मछली जैसा बना दो। जिस तरह से मछली पानी के बिना बेजान हो जाती है, अधमरी हो जाती है, उसी तरह इसको मारो और मार मार के इसको घायल कर दो। और फिर मैं इसको पानी भी नहीं दूंगा, इसको नहीं बताऊंगा कि कहाँ पर फ्रेश पानी मिलता है। आसपास क्या होता है, समुंदर होता है, सॉल्टी पानी होता है। तो वो कहता है इसको नहीं बताऊंगा कि फ्रेश पानी कहाँ पर मिलता है। स्टेफेनो भी कहता है, ट्रिनकिलो अपना मुंह बंद करो, नहीं तो तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा मैं, बहुत मारूंगा तुम्हें अगर तुम बाज नहीं आए तो। ट्रिनकिलो बेचारा कहता है, क्या हो गया, क्यों इतना गुस्सा हो रहे हो, मैंने क्या किया है? स्टेफेनो कहता है, अभी तुमने नहीं कहा कि Caliban झूठ बोल रहा है? Ariel दोबारा से बोलता है, तुमने झूठ बोला है। स्टेफेनो को अब की बार बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो ट्रिनकिलो को मारना शुरू कर देता है, खूब पिटाई करता है ट्रिनकिलो की और फिर कहता है कि अगर दोबारा कुछ कहा तो दोबारा पिटाई करूँगा तुम्हारी। ट्रिनकिलो को भी गुस्सा आ जाता है और कहता है कि तुम पागल हो गए हो क्या, मैंने तो कुछ भी नहीं कहा है।
तुम भी शराब पी पी कर इस मॉन्स्टर की तरह हो गए हो। Caliban ट्रिनकिलो की पिटाई देखकर ना खूब हंसता है, बहुत हंसता है और Caliban को बहुत मज़ा आ रहा है। स्टेफेनो कहता है, तुम अपनी बात कंटिन्यू रखो Caliban, ट्रिनकिलो को तो मैंने मज़ा चखा दिया, तुम अपनी बात को कंटिन्यू रखो। Caliban कहता है कि बहुत बढ़िया पिटाई करी है आपने, थोड़ी देर के बाद मैं भी मारूंगा इसे, अभी थोड़ा सांस ले ले फिर मैं भी इसकी पिटाई करूंगा। स्टेफेनो कहता है छोड़ो अब, ये बताओ क्या बात कर रहे थे। Caliban कहता है कि थोड़ी देर बाद Prospero सो जाएगा तो फिर हम उसे मारेंगे, लेकिन हाँ मारने से पहले इसकी किताबें ज़रूर ले लेना क्योंकि वो किताबें जादुई हैं। जब तक किताबें उसके पास में रहेंगी तब तक हम उसे नहीं मार पाएंगे। और फिर Prospero के मरने के बाद सभी स्पिरिट्स आज़ाद हो जाएंगी। Prospero ने बहुत सारी स्पिरिट्स को अपना ग़ुलाम बना रखा है, जैसे Ariel हो गई, Caliban हो गया। तो Caliban कहता है कि सभी आत्माएं Prospero से परेशान हैं, कोई भी पसंद नहीं करता Prospero को। तो जब तुम उसे मारोगे तो सभी आत्माएं आज़ाद हो जाएंगी और फिर हम उन आत्माओं को अपने कब्ज़े में कर लेंगे, अपना ग़ुलाम बना लेंगे। लेकिन पहले उसकी किताबों को ज़रूर जला देना। Prospero के मरने के बाद उसका घर, उसकी प्रॉपर्टी, उसकी बेटी, सब कुछ तुम्हारे कब्ज़े में होगा। उसकी बेटी Miranda बहुत खूबसूरत है। वैसे तो मैंने ज़्यादा औरतों को नहीं देखा, एक मेरी माँ थी साइकोरेक्स और एक Miranda है। तो Miranda और मेरी माँ में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। Miranda बहुत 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 ज़्यादा खूबसूरत है, उसकी खूबसूरती का कोई मुकाबला नहीं है। स्टेफेनो कहता है अच्छा क्या वो लड़की इतनी खूबसूरत है? Caliban कहता है हाँ हाँ बहुत खूबसूरत है। तुम Prospero को जान से मार दो, फिर उसकी बेटी और ये आइलैंड तुम्हारा हो जाएगा और फिर तुम Miranda के साथ मज़े करना। स्टेफेनो कहता है बहुत बढ़िया, Prospero को मैं मार देता हूँ और फिर उसकी बेटी मेरी क्वीन बन जाएगी और मैं तुम लोगों को भी बहुत बड़ी बड़ी पोस्ट दे दूंगा। ट्रिनकिलो भी इनके सारे प्लान को सुन रहा होता है और बहुत खुश होता है और कहता है बहुत बढ़िया प्लान है तुम्हारा, मज़ा आ गया। स्टेफेनो कहता है यार ट्रिनकिलो मैंने तुम पर हाथ उठाया, मुझे माफ़ कर देना, थोड़ा संभल कर बोला करो यार, गुस्सा मत दिलाया करो। Caliban कहता है कि इस सब का टाइम नहीं है, Prospero आधे घंटे में सो जाएगा, हमें जाना होगा उसे मारने के लिए। स्टेफेनो कहता है हाँ हाँ चलो ठीक है, चलो चलते हैं। Ariel वहीं पर खड़ा होता है और उनका सारा प्लान सुन लेता है और कहता है कि मैं अभी जाकर अपने मास्टर Prospero को बताता हूँ कि Caliban ने क्या प्लानिंग करी है। Caliban बेचारा बहुत खुश है और स्टेफेनो से कहता है कि मैं आपसे बहुत ज़्यादा खुश हूँ, आपको बहुत अच्छे से सर्व करूँगा, आप बहुत अच्छा गाना भी गाते हो, इतनी खुशी का माहौल है, एक गाना तो बनता है। स्टेफेनो कहता है चलो ठीक है तो मैं गाना सुनाता हूँ। इसके बाद स्टेफेनो गाना गाना शुरू कर देता है। अब होता क्या है कि Ariel पीछे से म्यूज़िक बजाना शुरू कर देता है। ये लोग बड़ा परेशान हो जाते हैं कि ये म्यूज़िक की आवाज़ कहाँ से आ रही है, कहाँ से आ रहा है म्यूज़िक। Ariel का म्यूज़िक सुनकर स्टेफेनो और ट्रिनकिलो बहुत डर जाते हैं और घबरा जाते हैं।
ट्रिनकिलो तो अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने लगता है। Caliban कहता है, मास्टर, आप डर गए? बस म्यूज़िक से डर गए, इतने से म्यूज़िक से डर गए आप? स्टेफेनो कहता है, नहीं नहीं, मैं तो मैं तो नहीं डरा, कहाँ डरा हूँ मैं? Caliban कहता है, ये सब आवाज़ें तो आम बात है, इन आवाज़ों से मत डरो, इस आइलैंड पर इस तरह की आवाज़ें आती रहती हैं, अलग अलग तरह की आवाज़ें आपको सुनाई देंगी। मुझे तो हर समय कोई ना कोई आवाज़ सुनाई देती रहती है, कभी कोई आवाज़ मुझे जगा देती है, कभी कोई आवाज़ मुझे सुला देती है। चलो अपना काम करते हैं, इन आवाज़ों से मत डरो, Prospero को मारने चलते हैं। स्टेफेनो कहता है कि ये तो बहुत ही अच्छा आइलैंड है, यहाँ पर तो राजा बनने में बड़ा मज़ा आएगा, यहाँ पर तो म्यूज़िक भी बजता रहता है। Caliban कहता है हाँ बहुत बढ़िया है, लेकिन बढ़िया तब है जब आप Prospero को मार दोगे, तभी बढ़िया है, वरना बढ़िया नहीं है, क्योंकि अभी Prospero यहाँ का बादशाह है। स्टेफेनो कहता है हाँ मुझे याद है, चलो काम ख़त्म करते हैं। ट्रिनकिलो कहता है कि ये म्यूज़िक धीरे धीरे कम हो रहा है, चलो इस म्यूज़िक को फॉलो करते हैं। स्टेफेनो कहता है Caliban तुम हमें रास्ता दिखाओ और हम तुम्हें फॉलो कर रहे हैं। इसके बाद ट्रिनकिलो और स्टेफेनो Caliban को फॉलो करने लगते हैं और यहीं पर हमारा act थ्री scene टू ख़त्म हो जाता है। तो act थ्री scene थ्री में गोंजालो, अलोंसो, सेबेस्टियन, एंटोनियो और बाकी सभी लोग एक जगह पर इकट्ठे होते हैं। गोंजालो चल चल कर थक चुका है एकदम, उसकी उम्र भी बहुत ज़्यादा है बाकी सभी लोगों से, तो वो कहता है कि मैं अब और नहीं चल पाऊँगा, मुझे आराम की ज़रूरत है, मेरी बूढ़ी हड्डियाँ दर्द करने लगी हैं और यहाँ का रास्ता भी बहुत ख़राब है। अलोंसो कहता है हाँ तुम सही कह रहे हो, मेरी वजह से तुम सब थक गए हो, मैं ख़ुद भी थक गया हूँ और तुम्हें भी थका दिया है मैंने अपने साथ, ख़ुद तो थक ही गया हूँ और अपने साथ में तुम्हें भी थका दिया है, अब मैं हार मान चुका हूँ, निराश हो चुका हूँ। मतलब अलोंसो को कहीं ना कहीं ये उम्मीद थी कि उसका बेटा फर्डिनेंड उसको आइलैंड के ऊपर मिल जाएगा भटकता हुआ, लेकिन अब उसने अपनी पूरी उम्मीद छोड़ दी है, होपलेस हो चुका है और कहता है कि मुझे नहीं लगता कि अब फर्डिनेंड हमें मिलेगा, फर्डिनेंड डूबकर मर चुका है और अब मैं अपनी सर्चिंग को ख़त्म करता हूँ यहाँ पर। एंटोनियो सेबेस्टियन को साइड में ले जाता है और बोलता है कि अलोंसो बहुत दुखी है, होपलेस हो चुका है एकदम, हमारे पास दोबारा से अच्छा मौका आ सकता है, दोबारा से एक और मौका बनेगा यहाँ पर। सेबेस्टियन कहता है हाँ अब की बार जैसे ही हमें मौका मिलेगा हम उसका फ़ायदा उठाएंगे। मतलब ये दोनों दोबारा से अलोंसो को जान से मारने की प्लानिंग कर रहे होते हैं। एंटोनियो कहता है कि ये लोग बहुत ज़्यादा थक चुके हैं, आज रात जब ये लोग आराम से सो जाएंगे तब हम इनके ऊपर अटैक करेंगे। थके हुए तो ये हैं, इसलिए ये हमारा मुकाबला भी नहीं कर पाएंगे, डिफेंस भी नहीं कर पाएंगे। सेबेस्टियन कहता है ठीक है, तो रात तक इंतज़ार करते हैं और फिर अटैक करेंगे। इसी दौरान क्या होता है, एक अजीब सा म्यूज़िक बजना शुरू हो जाता है। अलोंसो कहता है ये अजीब सा म्यूज़िक कहाँ से आ रहा है? गोंजालो कहता है वाह बहुत ही बढ़िया म्यूज़िक है।
दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है, Prospero खुद आ जाता है। इस बार Prospero खुद आया है, लेकिन Prospero किसी को दिखाई नहीं देता, इनविजिबल होता है। Prospero अपने साथ बहुत सारी स्पिरिट्स को लेकर आया है, अलग अलग शेप्स में स्पिरिट है उसकी, और बहुत सारी आत्माएं आती हैं और डांस करने लगती हैं। उसके बाद ये शेप्स एक टेबल को लेकर आती हैं और उस टेबल के ऊपर बढ़िया सा खाना लगाती हैं। इसके बाद वो शेप्स अलोंसो और बाकी सभी लोगों को इनविटेशन देती हैं, इनवाइट करती हैं कि आप आइए और खाना खाइए, और इनविटेशन देने के बाद वो सभी स्पिरिट्स गायब हो जाती हैं। अलोंसो कहता है ये क्या था, मैंने तो आज तक कभी ऐसा कुछ नहीं देखा। सेबेस्टियन भी घबरा जाता है, कहता है ये क्या हुआ है। सेबेस्टियन कहता है कि अब मुझे यकीन हो गया है कि यूनिकॉर्न भी होता है। यूनिकॉर्न कुछ इस तरह का होता है, आपने कार्टून्स में देखा होगा, सींग निकला हुआ होता है इसका, लेकिन ये सिर्फ एक मिथोलॉजिकल एनिमल है। तो सेबेस्टियन कहता है कि अभी जो मैंने देखा है उसके बाद से मुझे यूनिकॉर्न के होने पर भी यकीन हो गया है, मतलब इस दुनिया में कुछ भी स्ट्रेंज हो सकता है। और अब मैं ये भी मानता हूँ कि अरब में एक पेड़ है जिसमें फिनिक्स रहता है। फिनिक्स भी एक मिथोलॉजिकल बर्ड है और ऐसा कहा जाता है कि फिनिक्स 500 साल में एक बार पैदा होता है और फिर अपने आप को आग लगा लेता है, जलने के बाद राख हो जाता है और फिर उस राख में से दोबारा से उसका रीबर्थ होता है। एक मनगढ़ंत कहानी है, तो ये भी एक मिथोलॉजिकल बर्ड है और फिनिक्स को सिंबल ऑफ रीबर्थ माना जाता है। बहरहाल कहानी के ऊपर हम लोग वापस आते हैं। तो भैया सेबेस्टियन ये कहता है कि आज जो मैंने देखा है ना, उसे देखने के बाद मुझे लगता है कि दुनिया में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, सब कुछ हो सकता है यहाँ पर, कुछ भी स्ट्रेंज हो सकता है, यहाँ पर यूनिकॉर्न भी हो सकता है, फिनिक्स भी हो सकती है। एंटोनियो कहता है कि मैं तो यूनिकॉर्न और फिनिक्स दोनों को मानता हूँ, बहुत पहले से मानता हूँ। जब ट्रैवलर हमें अलग अलग अजीब अजीब एक्सपीरियंसेस सुनाते थे अपने, तो हमें वो सब बेवकूफ़ लगते थे, लेकिन अब हमने कुछ अजीब देखा है, सही में हमारी आंखों के सामने कुछ अजीब सा हुआ है, तो अब हमें पता लग गया कि वो ट्रैवलर सही बोलते थे। देखो होता क्या है, एंटोनियो यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है कि जब तक आप अपनी आंखों से किसी चीज़ को नहीं देखो ना, तो आपको यकीन नहीं आएगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि चुड़ैल होती है तो आप कहोगे कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, लेकिन अगर आप अपने आंखों के सामने कुछ ऐसा देख लेते हो कभी, तो फिर आपको मेरी बात पर यकीन हो जाएगा। तो यही बात एंटोनियो भी कर रहा है कि जब ट्रैवलर हमें इस तरह की कहानियाँ बताते थे तो हमें यकीन नहीं आता था, लेकिन अब हमने अपनी आंखों के सामने सब कुछ देख लिया है, तो अब हमें यकीन हो गया है कि वो ट्रैवलर सही बोलते थे, यहाँ पर कुछ भी इम्पॉसिबल हो सकता है।
गोंजालो भी कहता है कि अगर मैं अपने शहर नेपल्स में जाकर बताऊंगा कि मैंने स्पिरिट्स को देखा खाना लगाते हुए, तो लोग मेरी बात का यकीन नहीं करेंगे, मेरा मजाक उड़ाएंगे और मुझे पागल समझेंगे। लेकिन कुछ भी कहो, ये मॉन्स्टर्स बहुत जेंटल थे, बहुत काइंड थे। इन्होंने बिना कुछ नुकसान पहुंचाए हमारे लिए टेबल लेकर आए और उसके ऊपर खाना लगाया, हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, तो ये बहुत जेंटल थे, बहुत काइंड थे। दोस्तों, Prospero खड़ा हुआ देख रहा होता है सारा नज़ारा और Prospero अपने आप से कहता है कि यहाँ पर मौजूद लोग शैतान से भी ज़्यादा बदतर हैं। अब ऐसा क्यों बोल रहा है Prospero? क्योंकि सेबेस्टियन और एंटोनियो ने अलोंसो को जान से मारने की कोशिश करी थी, इसलिए वो कह रहा है कि यहाँ पर कुछ लोग तो शैतान से भी ज़्यादा बदतर हैं। अलोंसो अभी भी शॉक्ड है, उसके समझ नहीं आ रहा कि ये हुआ क्या है, कौन लोग थे ये और किस तरह के इनके गेस्चर्स थे। उसके कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये हुआ क्या है यहाँ पर। फ्रांसिस्को भी कहता है कि ये लोग एकदम से ही गायब हो गए। सेबेस्टियन कहता है छोड़ो यार, अब जो होना था हो गया, कुछ भी हो, कोई भी लोग हो, हमें क्या लेना देना, खाना तो लगा हुआ है, खाना खाओ, बहुत भूख लग रही है। अलोंसो कहता है कि तुम्हें जो करना है करो, खाना खाना है खाओ, लेकिन मैं नहीं खाऊंगा। अब अलोंसो को डर लग रहा है कि पता नहीं खाने में क्या हो, कौन लोग थे, किस तरह का खाना लगा के गए। तो गोंजालो कहता है कि सर आप घबराओ मत, जब हम बच्चे थे तो हमने भी बहुत अजीब अजीब कहानियाँ सुनी हैं, ऐसी कहानियाँ सुनी हैं जिन पर यकीन नहीं किया जा सकता, लेकिन अब हमने अपनी आंखों से देख लिया है, घबराओ मत आप। तो इस तरह से दिलासा दे रहा है गोंजालो कि आप घबराओ मत, खाना खा लो। तो अब क्या होता है, अलोंसो कहता है चलो ठीक है, मैं खाता हूँ खाना, अब डरना कैसा, क्योंकि अब जीने का तो कोई मकसद ही नहीं बचा, जीने का कोई फ़ायदा ही नहीं बचा, मेरा बेटा फर्डिनेंड मर चुका है, तो अब मैं जी कर क्या करूँगा, अब इस खाने में जहर हो या कुछ भी हो, मुझे क्या लेना देना। तो भले ही ये मेरी ज़िंदगी की आखिरी मील क्यों ना हो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। अब इस खाना खाने के बाद मैं बचूं या नहीं बचूं, इस बात से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैं अपने बच्चे को खो चुका हूँ, मेरे पास कोई वजह नहीं है जीने की। दोस्तों, अब ये लोग खाना खाने जा रहे होते हैं और तभी वहाँ पर बिजली कड़कती है बहुत तेज़ और Ariel आ जाता है। Ariel उस टेबल के ऊपर हार्पी बर्ड की तरह आता है। हार्पी बर्ड कुछ इस तरह की होती है, बहुत भयानक सी होती है, ये मिथोलॉजिकल एनिमल है और इसका चेहरा औरत की तरह होता है और बॉडी बर्ड की तरह होती है। आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, इस तरह की होती है ये। तो Ariel इस बड़े से हार्पी बर्ड की तरह उस टेबल के ऊपर आता है और वहाँ पर रखा हुआ सारा जो सामान रखा हुआ होता है टेबल के ऊपर, खाना रखा हुआ होता है, वो सब गायब हो जाता है।
Ariel कहता है कि तुम लोगों में से तीन लोग ऐसे हैं जो इंसानों के बीच में रहने लायक नहीं हैं। तीन लोग कौन कौन से बोल रहा है वो? एंटोनियो, सेबेस्टियन और अलोंसो। क्योंकि ये तीनों दुष्ट करेक्टर हैं तो Ariel कहता है कि इन तीनों को किस्मत ने समुंदर से निकाल कर आइलैंड के ऊपर डाल दिया और मैंने तुम्हें पागल बना दिया है इस आइलैंड के ऊपर। मैं ही था जिसने तुम्हें परेशान किया है। ये बातें सुनकर सभी लोग अपनी अपनी तलवारें निकाल लेते हैं। Ariel कहता है, बेवकूफ़ हो, पता है तुम्हें किसके सामने तलवार दिखा रहे हो? अगर मैं चाहूँ तो अभी ऐसा जादू करूँगा कि तुम तलवार उठा भी नहीं पाओगे। और चलो मान लो तुमने तलवार चला भी दी, तब भी क्या होगा? कुछ नहीं होगा, मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे। जैसे तुम हवा में तलवार चलाते हो तो हवा का कुछ नहीं बिगड़ता, पानी में चलाते हो तो पानी का कुछ नहीं बिगड़ता। ऐसे ही अगर तुम मेरे ऊपर तलवार चलाओगे तो मेरा भी कुछ नहीं बिगड़ेगा। सुनो मेरी बात, ये सब तुम्हारे साथ इसलिए हो रहा है क्योंकि तुमने Prospero और उसकी बेटी को मिलान शहर से बाहर निकाल दिया था। तो अब जैसी करनी वैसी भरनी। तुमने Prospero और उसकी बेटी के साथ बुरा किया, अब तुम्हारे साथ बुरा हो रहा है। भूखे प्यासे थके हुए इधर से उधर इस आइलैंड के ऊपर तुम भटकते रहो, यही तुम्हारी सज़ा है। तुम्हें तड़पाया जा रहा है, तुम्हें मौत नहीं दी जा रही, तड़पाया जा रहा है। क्योंकि मौत क्या होती है, वन टाइम पेन होता है। एक बार मौत आई, एक बार पेन हुआ, ख़त्म। लेकिन तड़पाने में इंसान बार बार मरता है। तो इस आइलैंड पर भूखे प्यासे तड़पते रहो, तड़प तड़प के मरोगे। तुम्हारे घर वाले भी तुम्हारे साथ में नहीं है। अलोंसो भी अपना बेटा फर्डिनेंड खो चुका है। तुम्हारे पास बचने का सिर्फ एक तरीका है। अगर तुम बचना चाहते हो तो अपने दिलों को बदल दो, अपने दिलों से नफ़रतों को निकाल दो और रियलाइज़ करो कि तुमने Prospero और उसकी बेटी के साथ में कितना बुरा किया था। अगर ऐसा करोगे तो शायद तुम्हें माफ़ कर दिया जाए। इतना <coughs> इतना कहकर Ariel वहाँ से चला जाता है। इसके बाद बिजली कड़कती है, म्यूज़िक बजता है और दोबारा से वही शेप्स आ जाती हैं जो Prospero की दूसरी स्पिरिट्स थी वो आ जाती हैं जिन्होंने पहले खाना लगाया था। तो वो आ जाती हैं और वापस से डांस करना शुरू कर देती हैं। इसके बाद वहाँ पर रखी टेबल को वो अपने साथ में ले जाती हैं। Prospero सारे नज़ारे को देख रहा होता है और Ariel की बहुत तारीफ़ें करता है और कहता है कि तुमने बहुत अच्छा काम किया है, जो काम तुम्हें बताया गया था वैसे ही काम किया है तुमने, और जो मेरी दूसरी स्पिरिट्स थीं उन्होंने भी बहुत बढ़िया काम किया है। अब आएगा मज़ा इन लोगों को। अब इनके पैरों तले ज़मीन खिसकेगी और इनके तोते उड़ जाएंगे। मैं इन सभी को दिमागी दौरे के साथ में छोड़कर जाना चाहता हूँ। मतलब कहता है कि इनकी हालत बहुत ख़राब हो गई है, ऐसा हो गया है कि जैसे दिमाग के दौरे पड़ रहे हों। तो मैं अब इन्हें इसी कंडीशन में छोड़कर फर्डिनेंड और अपनी प्यारी बेटी Miranda के पास में जाना चाहता हूँ। इसके बाद Prospero वहाँ से चला जाता है।
गोंजालो खुदा का नाम पढ़ता है और अलोंसो से कहता है, सर, क्या हुआ आपको? ऐसे क्यों खड़े हैं? ऐसे स्टेयर क्यों कर रहे हैं आप? अलोंसो कहता है, ओ, ये मॉन्स्टर था, ये मॉन्स्टर था। अलोंसो कहता है कि मुझे लगा कि एक बहुत बड़ी हवा की लहर, एक तूफान ने प्रोस्पेरो का नाम पुकारा हो। ऐसा लगा कि ठंडर ने प्रोस्पेरो का नाम पुकारा हो। प्रोस्पेरो जिसके साथ मैंने नाइंसाफ़ी करी थी, धोखा दिया था, उसको मिलान से बाहर निकाल दिया था मैंने, और क्योंकि मैंने प्रोस्पेरो के साथ गलत किया था इसलिए मेरा बेटा फर्डिनेंड भी मर चुका है। बहुत नीचे समुंदर में डूब चुका है फर्डिनेंड, और अब मैं भी फर्डिनेंड को ढूंढने के लिए समुंदर में जाऊंगा और उसी की तरह डूब कर मर जाऊंगा, उसी के बराबर में लेट जाऊंगा। इसके बाद अलोंसो वहाँ से चला जाता है। सेबेस्टियन कहता है चाहे जो कुछ भी हो लेकिन मैं फ़ाइट ज़रूर करूँगा इसके साथ। एंटोनियो भी कहता है हाँ हाँ लड़ाई करूँगा मैं भी। इतना कहकर एंटोनियो और सेबेस्टियन वहाँ से चले जाते हैं। गोंजालो कहता है कि ये तीनों सेबेस्टियन, एंटोनियो और अलोंसो तीनों लोग बहुत परेशान हो गए हैं, डिप्रेस्ड हो गए हैं, हमें इन्हें फॉलो करना होगा, कहीं ये कोई गलत कदम ना उठा लें, हमें इन्हें संभालना होगा, समझाना होगा। एड्रियन कहता है ठीक है सर, ठीक है, हम इन्हें फॉलो करते हैं और मैं खुदा से दुआ करता हूँ। और यहीं पर हमारा act 3 scene 3 ख़त्म हो जाता है। Act 4 scene 1 में प्रोस्पेरो Miranda और फर्डिनेंड के पास में आ चुका है। प्रोस्पेरो फर्डिनेंड से कहता है कि तुमने बहुत अच्छे से काम किया है, मजदूरी बहुत बढ़िया करी है तुमने और मेरा कहना माना है, तो अब मैं तुम्हारी सज़ा को माफ़ करता हूँ। दरअसल मैं तो टेस्ट कर रहा था, तुम्हें परख रहा था कि तुम मेरी बेटी Miranda के लायक भी हो या नहीं हो। तुमने सभी टेस्ट को बखूबी पास कर लिया है और अब मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी का सबसे कीमती तोहफ़ा Miranda को देना चाहता हूँ, Miranda को सौंपना चाहता हूँ। मैं बहुत खुश हूँ Miranda की शादी तुमसे करके। Miranda बहुत अच्छी लड़की है और मेरी बातों पर मत जाना, Miranda वाकई में बहुत अच्छी लड़की है। मैं सिर्फ तुम्हारे सामने Miranda की झूठी तारीफ़ें नहीं कर रहा हूँ, Miranda वाकई में बहुत अच्छी लड़की है। फर्डिनेंड कहता है जी सर, मुझे आपके ऊपर पूरा यकीन है, आप जो कह रहे हैं सही कह रहे हैं। प्रोस्पेरो कहता है ठीक है फिर अब Miranda की शादी तुमसे ही होगी, लेकिन जब तक तुम्हारी शादी नहीं हो जाती तब तक you will not break her virgin not. मतलब कहता है कि, अम, तुमने शादी से पहले फिज़िकल नहीं होना उसके साथ, फिज़िकल रिलेशन नहीं बनाना उसके साथ, क्योंकि अगर तुमने शादी से पहले फिज़िकल रिलेशन बना लिया तो फिर तुम्हें ब्लेसिंग्स नहीं मिलेंगी। फर्डिनेंड कहता है कि सर मैं कभी भी कोई ऐसा काम नहीं करूँगा जिससे आपको कोई तकलीफ़ हो, आपको बुरा लगे। मैं Miranda से बहुत प्यार करता हूँ और अपनी लस्ट को आसानी से कंट्रोल कर सकता हूँ। प्रोस्पेरो कहता है ठीक है फिर Miranda आज से तुम्हारी है।
Ariel, ओ Ariel, मेरे मेहनती Ariel कहाँ हो? इसके बाद वहाँ पर Ariel आ जाता है और कहता है, क्या हुआ मास्टर, आपने मुझे याद किया? बताइए क्या बात है, मैं आ गया हूँ। Prospero कहता है कि अब टाइम नज़दीक आ गया है कि मैं तुम्हें आज़ाद कर दूँ। मेरे कुछ आखिरी काम बचे हैं, बस इन कामों को और कर दो, फिर मैं तुम्हें आज़ाद कर दूँगा। फ़िलहाल तो मैंने Miranda और फर्डिनेंड से वादा किया है कि मैं उन्हें मैजिकल शो दिखाऊंगा। खुशी का माहौल है और मुझे इन्हें मैजिकल शो दिखाना है, तो तुम जाओ और मेरी सभी स्पिरिट्स को लेकर आओ। Ariel कहता है, अभी अभी लेकर आनी है सभी स्पिरिट्स को? Prospero कहता है, हाँ अभी लेकर आओ। Ariel कहता है, ठीक है सर, इससे पहले आप मुझे जाने को कहोगे सारी स्पिरिट्स आपके सामने ले आऊँगा। मतलब Ariel कहता है कि मैं यूं गया और यूं आया स्पिरिट्स को लेकर। मास्टर मैं आपका सारा कहना मानता हूँ, आपका काम करता हूँ, क्या आप मुझसे प्यार करते हो? Prospero कहता है, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करो, जल्दी से स्पिरिट्स को लेकर आओ। इसके बाद Ariel वहाँ से चला जाता है। Prospero फर्डिनेंड से दोबारा कहता है कि तुम अपने वादे को याद रखना, अपनी लस्ट को कंट्रोल रखना। फर्डिनेंड कहता है, सर मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मैं कुछ भी ऐसा नहीं करूँगा जिससे आपको दुख पहुँचे, आप बेफिक्र रहें, मैं अपनी लस्ट पर पूरा कंट्रोल रखूँगा। इसके बाद Prospero कहता है, आओ Ariel, सभी स्पिरिट्स को लेकर आओ, कोई शोर नहीं करेगा, चुपचाप सब आ जाओ। इसके बाद म्यूज़िक बजाया जाता है। Prospero की एक स्पिरिट होती है आयरिस। जिस तरह से Caliban है, Ariel है, उसी तरह से आयरिस भी है। मैं आपको बता दूं, आयरिस ग्रीक गॉडेस है रेनबो की, the Greek goddess of the rainbow, इसको याद रखना, ठीक है। तो आयरिस एक और स्पिरिट को बुलाती है जिसका नाम है सीरीज। सीरीज है हार्वेस्ट गॉडेस, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। आयरिस है गॉडेस ऑफ रेनबो और सीरीज है गॉडेस ऑफ हार्वेस्ट। हार्वेस्ट तो पता होगा आपको, जो फसल की कटाई होती है उसे कहते हैं। तो आयरिस रेनबो को लेकर आती है क्योंकि गॉडेस ऑफ रेनबो है, और सीरीज अन्न को पैदा करती है क्योंकि ये गॉडेस ऑफ हार्वेस्ट है। तो आयरिस सीरीज को बुलाती है और कहती है चलो मैरिज को सेलिब्रेट करते हैं। इसके बाद वहाँ पर जूनू भी आ जाती है। अब जूनू कौन है? जूनू है queen of the gods, gods की क्वीन है ये, सभी देवता इसके अंडर में आते हैं, तो सबकी क्वीन है। तो जुनू Miranda और फर्डिनेंड दोनों को ब्लेस करती है और दुआ देती है कि तुम्हारे पास वेल्थ हो और तुम्हें ऑनर मिले। इसके बाद सीरीज प्रॉस्पेरिटी को ब्लेस करती है। ये सब देखकर फर्डिनेंड को बहुत अच्छा लगता है और वो सोचता है कि काश काश मैं इस आइलैंड के ऊपर हमेशा हमेशा रहूं, ये सब छोड़कर कहीं नहीं जाऊं, मुझे इतनी दुआ मिल रही है, इतना प्यार मिल रहा है यहाँ पर, इस आइलैंड के ऊपर मैं रहूं और Miranda मेरी वाइफ हो और Prospero मेरे फादर।
अब क्या होता है, आयरिस निम्स को कमांड देती है। निम्स देवियों को कहते हैं, जो जल परियाँ वगैरह होती हैं उनको कहते हैं। तो आयरिस निम्स को और हार्वेस्ट स्पिरिट्स को कमांड देती है कि तुम लोग डांस करो और इस न्यू कपल को एंटरटेन करो। तो काफ़ी खुशी का माहौल होता है, सब लोग बहुत खुश होते हैं, एंजॉय कर रहे होते हैं। मैजिक शो चल रहा होता है। फर्डिनेंड कहता है, सर मज़ा आ गया, गज़ब का मैजिक शो दिखाया आपने, ये वैसे स्पिरिट्स थी ना? Prospero कहता है, हाँ ये स्पिरिट्स थी और मैंने अपने जादू से इन्हें बुलाया था। फर्डिनेंड कहता है, बहुत अच्छे, मैं चाहता हूँ कि मैं हमेशा इस आइलैंड पर रहूँ, इतनी प्यारी वाइफ और इतने अच्छे फादर इस आइलैंड को मेरे लिए जन्नत बना देंगे। जुनू, सीरीज और आयरिस तीनों देख रहे होते हैं कि फर्डिनेंड को उनका शो बहुत पसंद आया है, तो ये तीनों स्पिरिट्स भी बहुत खुश हो जाते हैं कि हमारा शो इतना पसंद आया फर्डिनेंड को। Prospero स्पिरिट से कहता है कि आप सभी ने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन अब काम ख़त्म हो गया है तो आप जा सकते हैं। आयरिस सभी स्पिरिट्स की तारीफ़ करती है, जुनू की, सीरीज़ की, निम्स की, और कहती है कि आप सभी ने बहुत अच्छा काम किया है और Prospero ने हमसे जैसा कहा था हमने वैसे ही किया है। इसके बाद सभी स्पिरिट्स वहाँ से चली जाती हैं। दोस्तों अब Prospero को याद आता है कि Caliban ने स्टेफेनो और ट्रिनकिलो के साथ में मिलकर मुझे मारने की साजिश रची थी। तो Prospero कहता है कि अब मैं इस Caliban, ट्रिनकिलो और स्टेफेनो को सबक सिखाऊंगा, आने दो इन्हें, आज इनकी खैर नहीं है। फर्डिनेंड Prospero के बदलते एक्सप्रेशंस को नोट कर रहा होता है और वो Miranda से कहता है कि एकदम से तुम्हारे फादर को क्या हो गया, अभी तो बहुत खुश थे, एकदम से गुस्सा क्यों आ गया इन्हें? Miranda कहती है कि मैंने भी अपने फादर को इतना ज़्यादा गुस्से में पहले कभी नहीं देखा, पता नहीं क्यों गुस्से में आ गए हैं। Prospero फर्डिनेंड के पास में आता है और कहता है, मेरे बेटे, माय सन, अभी जो तुमने शो देखा था ये लोग कोई आर्टिस्ट नहीं थे, कोई एक्टर्स नहीं थे, ये सब मेरा जादू था, ये सब मेरी स्पिरिट्स थीं जो मेरे बुलाने पर आ जाती हैं और मेरा कहना मानती हैं। और जिस तरह से ये स्पिरिट्स एकदम से आई और हमें खुश किया और फिर चली गईं, बिल्कुल वैसे ही हमारी ज़िंदगी भी है। एक चंद पलों का सपना है जिसे ख़त्म होकर रहना है। बहुत छोटी सी ज़िंदगी है हमारी। जिस तरह से ये मैजिक शो ख़त्म हो गया उस तरह से हमारी ज़िंदगी भी थोड़े चंद पलों में ख़त्म हो जाती है। और हम छोटी सी ज़िंदगी एंजॉय करने के बजाय पैसों को इकट्ठा करने में लगे रहते हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं कि हमें ये सब छोड़कर जाना है वापस। जिस तरह से थोड़ी सी देर में मैजिक शो ख़त्म हो गया वैसे ही ज़िंदगी भी ख़त्म हो जाएगी। तो फिर क्या फ़ायदा इतनी जायदाद और इतने पैसे को इकट्ठा करने का, जब सब कुछ छोड़कर जाना ही है तो फिर ये लालच कैसा। देखो यहाँ पर Prospero शायद शायद पॉइंट कर रहा है Alonso, Sebastian, Antonio, Caliban, Stephano, Trinculo, इन सबको क्योंकि ये सभी लोग क्या हैं, बड़े दुष्ट हैं, बड़े लालची हैं, दौलत और शोहरत के पीछे भागते हैं, भूल चुके हैं कि ज़िंदगी चंद दिनों का एक सफ़र है। तो Prospero कहता है फर्डिनेंड से कि मैं अभी बहुत परेशान हूँ, गुस्से में हूँ, बेचैन हूँ, तो तुम यहाँ से चले जाओ, मेरे दुश्मन बहुत करीब आ चुके हैं, थोड़ा वक्त मैं अकेला गुजारना चाहता हूँ ताकि अपने गुस्से पर काबू कर सकूँ। फर्डिनेंड Prospero के लिए प्रे करता है और फिर Miranda के साथ में वहाँ से चला जाता है। Prospero Ariel को बुलाता है, जल्दी आओ Ariel, काम करना है। Ariel कहता है क्या हुआ सर, क्या बात हो गई? Prospero कहता है कि अब हमें Caliban से मिलने के लिए तैयार रहना होगा। Ariel कहता है कि सर मैं Caliban के बारे में आपको बताने ही वाला था स्पिरिट्स के सामने, लेकिन फिर मैंने सोचा कि आपका मूड बहुत अच्छा है, आप इतने खुश हो, अगर मैं Caliban के बारे में बताऊंगा तो कहीं आप गुस्सा ना हो जाओ, इसलिए मैंने नहीं बताया। Prospero कहता है अच्छा तो तुमने आखिरी बार Caliban को कहाँ पर देखा था, कहाँ तक पहुँचे हैं ये लोग? Ariel बताता है कि वो तीनों खूब शराब पी रहे थे, गप्पे मार रहे थे, मजाक कर रहे थे और आपके ख़िलाफ़ साजिश रच रहे थे, लेकिन मैंने उन्हें बहुत परेशान किया। फिर मैंने म्यूज़िक को बजाया तो ये लोग म्यूज़िक को फॉलो करने लगे, तो ये लोग म्यूज़िक को फॉलो करने लगे तो फिर मैंने कभी इन्हें दलदल में फंसा दिया, कभी कीचड़ में पहुंचा दिया, कभी झाड़ियों में फंसा दिया। फ़िलहाल ये लोग आपके घर के पीछे वाली दलदल में फंसे हुए हैं। Prospero कहता है बहुत अच्छा काम किया है तुमने, जाओ इन्हें लेकर आओ यहाँ पर, इनकी क्लास लेता हूँ मैं आज। इसके बाद Ariel वहाँ से चला जाता है। Prospero अपने आप से कहता है कि Caliban को चाहे जितना मर्जी प्यार दे दो, अच्छे से पाल लो, केयर कर लो, लेकिन फिर भी ये सही नहीं हो सकता, हमेशा दुष्ट ही रहेगा। अब क्या होता है यहाँ पर, Prospero और Ariel अपने आप को इनविजिबल कर लेते हैं और फिर Caliban, Stephano और Trinculo की एंट्री होती है। ये लोग कीचड़ से निकल कर आए थे तो इनके कपड़े भीगे हुए होते हैं। Caliban Stephano और Trinculo से कहता है कि हम Prospero के सेल के पास पहुंच गए हैं, अंदर Prospero सो रहा है, अभी हमारे पैरों की आवाज़ सुनाई नहीं देगी उसे क्योंकि वो सो रहा है, जल्दी से काम ख़त्म कर दो, क्योंकि अगर Prospero उठ गया तो खैर नहीं है। Stephano कहता है कि तुमने तो कहा था कि म्यूज़िक एक आम बात है इस आइलैंड के ऊपर, लेकिन उस म्यूज़िक की वजह से हमें कितनी जगहों पर फंसना पड़ा, कितनी परेशानी हुई है हमें। Trinculo कहता है कि मेरे अंदर से तो बहुत बुरी स्मेल आ रही है यार, ऐसा लग रहा है कि सभी घोड़ों ने मेरे ऊपर यूरिन कर दिया है, बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ, बहुत बुरी स्मेल आ रही है। Stephano कहता है कि हाँ मेरे अंदर से भी बहुत बुरी स्मेल आ रही है। Trinculo कहता है कि इस सब का जिम्मेदार ये मॉन्स्टर है, इसी की वजह से हमारे साथ ये सब कुछ हुआ है। Caliban कहता है कि इस सब का टाइम नहीं है भैया, सब्र रखो, अभी जो काम करने के लिए आए हैं उसे करते हैं। Trinculo कहता है यार हमारी तो शराब की बोतल भी नाले में गिर गई है। स्टेफेनो कहता है कि इस मॉन्स्टर Caliban की वजह से हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है। ट्रिनकिलो कहता है कि कीचड़ में भीगने का मुझे कोई इतना दुख नहीं हुआ है जितना दुख मुझे दारू की बोतल छूटने का हुआ है। स्टेफेनो कहता है, चलो मैं दारू लेकर आता हूँ। Caliban कहता है कि मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, ये सब छोड़ो, वक्त आ गया है कि हम अपना काम करें। Prospero अंदर सो रहा है, Prospero को मारो और राजा बन जाओ, और जब आप राजा बन जाओगे तो मैं आपका गुलाम बन जाऊंगा हमेशा हमेशा के लिए। दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, Prospero की एक ड्रेस टंगी हुई होती है। स्टेफेनो और ट्रिनकिलो को वो ड्रेस बहुत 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 ज़्यादा पसंद आ जाती है। वो लोग कहते हैं कि अगर हमने ये ड्रेस पहन ली फिर हम राजा जैसे लगेंगे। Caliban कहता है कि हम ड्रेस के लिए यहाँ पर थोड़ी आए हैं, यहाँ पर किसी और काम के लिए आए हैं, तुम समझ क्यों नहीं रहे हो, फालतू में टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो। लेकिन ये दोनों शराबी Caliban की एक नहीं सुनते और ड्रेस को पहनने लगते हैं, ड्रेस को ट्राई करने लगते हैं और Caliban से कहते हैं कि जाओ हमारी शराब की बोतल लेकर आओ, जाओ घर के पीछे पड़ी है हमारी शराब की बोतल, वो लेकर आओ। अब यहाँ पर होता क्या है, Prospero अपनी स्पिरिट्स को छोड़ देता है और वो स्पिरिट्स जानवरों की शेप में होती हैं, बड़े बड़े खूंखार कुत्तों की शेप में होती हैं, बड़े बड़े जो शिकारी कुत्ते होते हैं ना उनकी शेप्स में होती हैं, और इन तीनों के पीछे वो हाउंड्स लग जाते हैं। Prospero कहता है कि इन्हें तब तक भगाओ जब तक इनकी हड्डियां दर्द ना करने लगें। Ariel कहता है कि हम इनकी चीखें निकलवा देंगे। Prospero कहता है कि इनके ऊपर ज़रा भी रहम मत करना, अच्छे से सबक सिखाओ इन्हें, मुझे मारने आए थे ना, अब पता लगेगा इन्हें। और यहीं पर हमारा Act 4 Scene 1 भी ख़त्म हो जाता है। तो Act 5 Scene 1 में Prospero Ariel से पूछता है, Ariel मैंने तुम्हें काम दिया था मेरे दुश्मनों को सबक सिखाने का, तो क्या तुमने मेरा काम कर दिया? क्या मेरी सभी स्पिरिट्स ने अच्छे से काम किया है? मुझे उम्मीद है जैसा मैंने प्लान किया था वैसे ही हुआ होगा। अच्छा ये बताओ Ariel, टाइम क्या हुआ है? Ariel कहता है कि छः बज गए हैं और आपने कहा था कि छः बजे तक काम ख़त्म कर देना, तो बस काम ख़त्म होने वाला है। Prospero कहता है हाँ मैंने तुमसे कहा था कि छः बजे तक काम ख़त्म कर देना, जब तुम पहली बार तूफ़ान लेकर आए थे समुंदर में तब मैंने तुमसे कहा था कि छः बजे तक काम ख़त्म कर देना। अच्छा मुझे ये बताओ अलोंसो और उसके साथियों का क्या हाल है? Ariel कहता है कि सर जैसा आपने कहा था वैसे ही हुआ है, सभी लोग लिंडन ट्री में फंसे हुए हैं, वो लोग हिल भी नहीं सकते जब तक आप उन्हें रिलीज़ ना कर दो। अलोंसो, सेबेस्टियन, एंटोनियो सभी लोग बहुत परेशान हैं और सबसे ज़्यादा परेशान है गोंजालो, उसके आंसू बह रहे हैं।
आपके जादू ने इन लोगों का बहुत बुरा हाल कर दिया है। अगर आप इनकी हालत देखोगे ना तो आप भी तरस खाओगे, बहुत बुरी हालत है इनकी। Prospero कहता है अच्छा ऐसी बात है? Ariel कहता है कि सर अगर मैं इंसान होता, इंसान जैसी फीलिंग्स होती मेरे अंदर, तो मुझे इन लोगों के ऊपर बहुत तरस आता। Prospero कहता है तुम ठीक कह रहे हो, तुम हवा से बने हो, तुम्हारे अंदर इंसानों जैसी फीलिंग्स नहीं है, लेकिन तब भी तुम्हें बुरा लग रहा है। तो फिर सोचो मेरा क्या हाल होता अगर मैं उनकी कंडीशन को देखता। मैं तो इंसान हूँ, तुम तो फिर भी स्पिरिट हो। जब तुम्हारा ये हाल हो गया, तुम मुझे बता रहे हो कि मुझे तकलीफ़ हो रही है उनकी हालत को देखकर, तो मुझे कितना बुरा लगता। मुझे तो बहुत बुरा लगता उनकी कंडीशन को देखकर। लेकिन मुझे भी तो उतनी ही तकलीफ़ हुई थी जब मुझे Miranda के साथ में समुंदर में छोड़ दिया गया था। हालांकि इन्होंने बहुत बुरा काम किया है, लेकिन फिर भी मैं इनके साथ में नरमी बरतूंगा। इन्हें इनकी गलती का पछतावा हो रहा है, मुझे इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहिए, मैं इन्हें माफ़ कर दूंगा। इन्हें पता लग चुका है कि इन्होंने कितना गलत काम किया था मेरे साथ। जाओ Ariel, उन सबको आज़ाद कर दो, मैं अपने जादू को तोड़ देता हूँ, ये सभी लोग अपनी सेंसेस में दोबारा आ जाएंगे। Ariel कहता है ठीक है सर, मैं अभी इन सभी लोगों को यहाँ पर ले आता हूँ आपके पास। इसके बाद Ariel वहाँ से चला जाता है। दोस्तों अब Prospero क्या करता है, ग्राउंड पर एक सर्कल बनाता है। Prospero अपने जादू को छोड़ देना चाहता है और एक आम बूढ़ा इंसान बनना चाहता है। तो सर्कल ड्रॉ करके Prospero कहता है कि मैंने एल्फ के जादू की मदद से दिन को रात बना दिया। एल्फ मैं आपको बता दूं एक छोटा सा क्रिएचर होता है जो magic करता है। तो Prospero कहता है कि एल्फ की मदद से दिन को रात बना दिया मैंने, और चांद की रोशनी से मैंने टॉड स्टूल्स को बना दिया। टॉड स्टूल्स एक जहरीले प्लांट को कहते हैं। तो कहता है कि मैंने टॉड स्टूल्स के प्लांट को ग्रो करा चांद की रोशनी में, मशरूम्स को उगाया यहाँ पर, और मैंने स्पिरिट्स की मदद से समुंदर में तूफान लेकर आया। मैंने अपने जादू से कब्रों को खोद दिया, कब्र में लेटे हुए मुर्दों को जगा दिया। मेरा जो मन था मैंने अपने magic से किया, लेकिन अब अपने magic को मैं सरेंडर करता हूँ और मैं अपने magic की किताबों को भी समुंदर में फेंक दूंगा, बहुत दूर समुंदर की गहराइयों में फेंक दूंगा और स्पिरिट को भी आज़ाद कर दूंगा। इसके बाद वहाँ पर Ariel आ जाता है और Ariel बाकी सभी लोगों को साथ में लेकर आया है। Alonso, Gonzalo, Sebastian, Antonio, Adrian और Francisco भी होते हैं। ये सभी लोग उस सर्कल में आकर खड़े हो जाते हैं जो Prospero ने अभी बनाया था। Prospero कहता है कि तुम लोग म्यूज़िक को सुनो, क्योंकि अभी तुम लोग दहशत में हो, परेशान हो। म्यूज़िक तुम्हें शांत करेगा। तुम सभी लोग मेरे स्पेल में खड़े हो। स्पेल मतलब जादू, जो सर्कल Prospero ने बना रखा था ना।
तो प्रोस्पेरो गोंजालो से कहता है कि तुम्हारे लिए मेरे आँसू निकल रहे हैं, मैं तुम्हें कोई दुख नहीं पहुंचाना चाहता था, तुम तो बहुत अच्छे इंसान हो। गोंजालो, तुमने मेरी जान बचाई थी, तुमने ही मेरे साथ में वफा करी थी, मैं तुम्हें तुम्हारी वफादारी का बहुत ज़्यादा रिवॉर्ड दूंगा। और तुम अलोंसो, तुमने मुझ पर और मेरी बेटी पर बहुत जुल्म किया है, और तुम्हारे भाई सेबेस्टियन ने भी तुम्हारी मदद करी थी। और तुम एंटोनियो, तुम तो मेरे भाई थे, मेरा अपना खून थे। तुम पावर के पीछे इतने पागल हो गए, इतने अंधे हो गए कि तुम अपने भाई को ही भूल गए, हमारे रिश्ते को ही भूल गए। इतना पागल हो गए पावर के पीछे कि तुम अपने ही किंग को मारना चाहते थे। मैं तुम्हें माफ़ करता हूँ, हालांकि तुम एक मॉन्स्टर हो, माफ़ी के लायक नहीं हो। प्रोस्पेरो Ariel से कहता है कि मैं अब इन सब के ऊपर से magic हटा रहा हूँ, तुम जाओ मेरी तलवार लेकर आओ। अब मैं अपने कपड़े चेंज करूँगा और वही कपड़े पहनूंगा, उसी लिबास में आ जाऊँगा जो मैं मिलान में पहनता था। और तुम सभी स्पिरिट्स को भी मैं बहुत जल्द आज़ाद करने वाला हूँ। दरअसल यहाँ पर सभी लोग magic से बंधे हुए हैं और प्रोस्पेरो को देख नहीं पा रहे, अपने सेंसेस में नहीं है। तो प्रोस्पेरो इसीलिए अपनी किंग की कॉस्ट्यूम पहनकर आना चाहता है इन सभी के सामने, ताकि ये सभी लोग उसको पहचान लें। बहुत साल बीत गए और इस ड्रेस में प्रोस्पेरो को पहचानना बहुत मुश्किल था, इसलिए वो अपने पुराने रूप में वापस आना चाहता है। Ariel जब सुनता है कि सभी स्पिरिट्स बहुत जल्द आज़ाद हो जाएंगी तो वो गाना गाने लगता है और गाते हुए प्रोस्पेरो की ड्रेस लेकर आता है। प्रोस्पेरो कहता है, मेरे खूबसूरत Ariel, गाना क्यों गा रहे हो? मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा याद करूँगा, मुझे तुम्हारी बहुत याद आएगी, लेकिन फिर भी तुम्हें आज़ाद तो करना ही है। चलो एक और काम करो मेरा, जहाज़ में जाओ और जितने भी सेलर्स और बोट्समैन हैं उन सभी लोगों को जगा दो और मेरे पास में लेकर आओ। Ariel कहता है कि मैं अभी गया और अभी आया। गोंजालो कहता है कि ये तो बहुत ही अजीब सी जगह है, पता नहीं यहाँ पर क्या-क्या होता रहता है। ए खुदा हमारी मदद करो। दोस्तों अब जादू का असर ख़त्म हो रहा है और इन लोगों को होश आ रहा है, अपने सेंसेस में आ रहे हैं। तो प्रोस्पेरो अलोंसो से कहता है कि मैं ड्यूक ऑफ मिलान तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, मैं वही प्रोस्पेरो हूँ जिसे धोखा दिया गया था। अब मैं तुम्हें गले लगाऊंगा ताकि तुम्हें पता लगे कि मैं प्रोस्पेरो हूँ और ज़िंदा हूँ और जो कुछ भी हो रहा है वो रियल में हो रहा है। मैं दिल से तुम्हारा और तुम्हारे साथियों का welcome करता हूँ। अलोंसो कहता है क्या क्या तुम सच में प्रोस्पेरो हो क्या, या फिर हमारे साथ कुछ जादू वादू हो रहा है? जैसे पहले हमारे साथ में जादू हुआ था वैसे ही अब के बार तो कुछ जादू नहीं हो रहा। तुम्हारे दिल की धड़कन से तो मालूम होता है कि तुम रियल हो। अगर तुम सच में प्रोस्पेरो हो तो मैं तुम्हारे आगे ड्यूकडम सरेंडर करता हूँ और भीख मांगता हूँ तुमसे कि मुझे माफ़ कर दो प्रोस्पेरो, मेरे गुनाहों को माफ़ कर दो। लेकिन ये पॉसिबल कैसे हुआ? तुम जिंदा कैसे बच गए और इस आइलैंड के ऊपर क्या कर रहे हो? कैसे आ गए इस आइलैंड के ऊपर?
Prospero अलोंसो को कोई जवाब नहीं देता। पहले वो गोंजालो के पास में जाता है और उसे सीने से लगा लेता है। गोंजालो कहता है कि पता नहीं ये सब सच भी है या नहीं है। Prospero कहता है कि तुम लोग अभी भी इस आइलैंड के एक्सपीरियंसेस को नहीं भूले हो, अभी थोड़ी देर के बाद नॉर्मल हो जाओगे। मैं तुम सभी दोस्तों का welcome करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर Prospero एंटोनियो और सेबेस्टियन से साइड में जाकर बात करता है। इस तरह से बात करता है Prospero कि सिर्फ एंटोनियो और सेबेस्टियन ही उसकी बातों को सुन पाएँ। तो Prospero कहता है कि अगर मैं अभी चाहूँ तो तुम्हें धोखेबाज साबित कर सकता हूँ, क्योंकि सेबेस्टियन और एंटोनियो ने मिलकर अलोंसो को मारने की कोशिश करी थी। अलोंसो राजा है और राजा को मारना गद्दारी है। तो Prospero कहता है कि मैं तुम दोनों को गद्दार घोषित कर सकता हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं कुछ नहीं कहूँगा। सेबेस्टियन कहता है कि कोई शैतान है जो Prospero से बोल रहा है। Prospero कहता है नहीं, सुनो एंटोनियो, तुम तो इतने घिनौने इंसान हो कि तुम्हें अपना भाई भी नहीं कह सकता मैं, लेकिन मैं फिर भी तुम्हें माफ़ करता हूँ। इतने बड़े गुनाह को भी मैं तुम्हारे माफ़ करता हूँ, लेकिन बदले में तुम्हें मिलान का ड्यूकडम मुझे वापस देना होगा। ड्यूकडम तो तुम मुझे दे ही दोगे, तुम्हारे पास और कोई चारा भी नहीं है। अलोंसो कहता है अच्छा, अगर तुम वाकई में Prospero हो तो फिर हमें बताओ कि तुम कैसे बचे, यहाँ पर कैसे आए, हमें कैसे मिले? हमारा तो जहाज़ यहाँ पर फंस गया था, तूफान की वजह से हम यहाँ पर हैं, तुम यहाँ पर कैसे आए हो? मेरा जहाज़ यहाँ पर फंस गया और मैंने अपना प्यारा बच्चा फर्डिनेंड खो दिया। Prospero कहता है कि मुझे दुख है कि तुमने फर्डिनेंड को खो दिया। अलोंसो कहता है कि दुनिया की कोई भी चीज़ इस गम को कम नहीं कर सकती, मेरा बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। Prospero कहता है कि तुमने अभी सब्र करना नहीं सीखा है अलोंसो, क्योंकि मुझे भी तुम्हारे जैसी ही तकलीफ़ हुई थी। अलोंसो कहता है क्या क्या कह रहे हो? मेरे जैसी तकलीफ़ हुई थी तुम्हें? Prospero कहता है हाँ, तुम्हारे जैसी ही, क्योंकि मैंने भी थोड़े वक्त पहले ही अपनी बेटी को खो दिया है। अलोंसो कहता है क्या क्या कह रहे हो? ए खुदा, काश वो दोनों ज़िंदा होते और नेपल्स में रह रहे होते। मेरा बेटा किंग होता नेपल्स का और तुम्हारी बेटी क्वीन होती। काश ऐसा होता। तुमने कब अपनी बेटी को खोया? Prospero कहता है कि अभी जो तूफ़ान आया था ना उसमें। Prospero इसके बाद कहता है कि कहानी वहानी बहुत हो गई, अगर मैं इसी तरह से कहानी को घुमाता रहा तो बहुत टाइम लग जाएगा असली बात बताने में। चलो मैं तुम्हें दिखाता हूँ, मेरे साथ आओ, आओ मेरे साथ। ये रूम मेरा रॉयल कोर्ट है। अब क्योंकि तुमने मुझे मेरा ड्यूकडम वापस कर ही दिया है तो मैं भी तुम्हें कुछ इतना ही अच्छा वापस देना चाहता हूँ। वहाँ पर एक पर्दा होता है तो Prospero पर्दा खींचता है और पर्दा हटते ही Miranda और फर्डिनेंड चेस खेल रहे होते हैं। सभी लोगों की निगाह फर्डिनेंड के ऊपर पहुंचती है। Miranda फर्डिनेंड चेस खेल रहे हैं और Miranda फर्डिनेंड से कह रही है कि आप खेल में चीटिंग कर रहे हैं। दोनों बहुत खुश हैं और चेस खेल रहे होते हैं। फर्डिनेंड कहता है कि my dearest love, मैं तुम्हें कभी भी चीट नहीं करूँगा।
अलोंसो को अपनी आँखों पर यकीन नहीं होता। वो कहता है कि अगर ये कोई सपना है, अगर मैं कोई सपना वगैरह देख रहा हूँ तो फिर मैं अपने बेटे को दो बार खो दूँगा, दो बार गम होगा मुझे अपने बेटे को खोने का। सेबेस्टियन कहता है कि ये तो मिरेकल हो गया। फर्डिनेंड भी जब अपने फादर अलोंसो को देखता है तो हैरान हो जाता है और सोचता है कि मैंने बेकार में समुंदर को कर्ज करा, मेरे फादर तो ज़िंदा हैं, बेकार में मैंने बुरा भला कहा गॉड को, समुंदर को, फादर तो मेरे ज़िंदा है। फर्डिनेंड अपने घुटनों के बल पर होता है। अलोंसो फर्डिनेंड को ब्लेसिंग देता है और कहता है उठो बेटा और बताओ मुझे कि तुम यहाँ पर कैसे आए। Miranda भी जब इतने सारे लोगों को देखती है तो बहुत खुश हो जाती है और सोचती है कि मैनकाइंड कितना अच्छा है, इंसान कितने खूबसूरत होते हैं। अलोंसो कहता है कि बेटा ये लड़की कौन है जिसके साथ में तुम चेस खेल रहे थे? इस लड़की से मिले हुए तो तुम्हें तीन घंटे से कम हुआ है। क्या ये लड़की कोई गॉडेस है जिसने तुम्हें हमसे जुदा कर दिया था और फिर हमें तुम्हारे पास में दोबारा ले आई? फर्डिनेंड कहता है नहीं नहीं, ये कोई गॉडेस नहीं है, ये इंसान है, लेकिन खुदा का शुक्र है कि ये मेरी है। मुझे लगा कि आप नहीं रहे, ज़िंदा नहीं बचे, इसलिए मैंने खुद ही अपनी वाइफ को चूज़ कर लिया। और ये मिलान के ड्यूक की बेटी है। ड्यूक ऑफ मिलान ने मुझे दूसरी ज़िंदगी दी है और Miranda से शादी करने के बाद ड्यूक ऑफ मिलान मेरे सेकंड फादर बन जाएँगे। अलोंसो कहता है और मैं भी Miranda का फादर बन जाऊंगा। लेकिन कितनी अजीब बात है ना कि मुझे अपनी बेटी से ही माफ़ी मांगनी पड़ेगी। मैं अपनी बेटी से माफ़ी माँगता हुआ कैसा लगूंगा? दरअसल अलोंसो ने Miranda को बाहर निकाल दिया था जब वो बहुत छोटी थी, तो कहता है कि कितनी अजीब बात होगी, एक फादर को अपनी बेटी से माफ़ी मांगनी पड़ रही होगी। Prospero कहता है कि अब बात को यहीं पर ख़त्म करो, अब जो गलतियाँ होनी थी वो हो गई और जो पुरानी बातें थी उनको ख़त्म करो, पुरानी बातों को याद करके क्या फ़ायदा। गोंजालो खुशी के आँसू रोने लगता है और कहता है कि खुदा इस कपल को ब्लेस करे। अलोंसो आमीन बोलता है। जब कोई दुआ माँगता है ना तो क्रिश्चियन धर्म में आमीन बोलते हैं। गोंजालो कहता है कि ये ट्रिप कितनी बेहतरीन है हम सभी लोगों के लिए। क्लैरिबल जो अलोंसो की बेटी है उसकी शादी हो गई है अफ्रीका में, तो क्लैरिबल को उसका हस्बैंड मिल गया और फर्डिनेंड को उसकी वाइफ Miranda मिल गई। Prospero जो गरीब था यहाँ पर इस आइलैंड के ऊपर, उसके हालत बहुत ख़राब थे, तो उसे वापस से ड्यूकडम मिल गया। Prospero दोबारा से राजा बन गया। हम सब ने अपने आप को खोकर एक दूसरे को पा लिया। क्लैरिबल को अफ्रीका में हस्बैंड मिला, फर्डिनेंड को उसकी वाइफ मिल गई और Prospero को उसका ड्यूकडम मिल गया। अलोंसो फर्डिनेंड और Miranda का हाथ माँगता है और कहता है कि बुरी नज़र वाले तेरा मुंह काला, मतलब English में बोलता है कि may anyone who doesn't wish you joy feel grief and sorrow. Gonzalo कहता है आमीन। इसी दौरान Ariel आता है और Ariel अपने साथ में जहाज़ के बाकी सभी लोगों को लेकर आता है, बोट्समैन को भी लेकर आता है। गोंजालो बोट्समैन को देखकर कहता है मैंने कहा था ना, कहा था ना मैंने कि बोट्समैन डूबने से नहीं मरेगा, कोई और वजह हो सकती है बोट्समैन के मरने की, लेकिन ये डूब कर नहीं मरेगा।
देखा, मेरी प्रिडिक्शन सच हो गई ना? नहीं मरा ना बोट्समैन? बोट्समैन कहता है कि सबसे अच्छी बात तो ये है कि हम सभी लोग सही सलामत हैं और हमें हमारे किंग वापस मिल गए। और दूसरी सबसे अच्छी बात यह है कि हमारा जहाज़ बिल्कुल ठीक है। और मेरे समझ में नहीं आ रहा कि जहाज़ डैमेज क्यों नहीं हुआ। इतना बड़ा तूफ़ान था और जहाज़ को देखो तो एकदम नया, एक खरोश नहीं जहाज़ के ऊपर। Ariel Prospero को साइड में बोलता है कि सर जैसा आपने कहा था वैसे ही हुआ है, वैसे ही किया है मैंने। Prospero कहता है बहुत बढ़िया काम किया है तुमने, मेरी चालाक स्पिरिट बहुत बढ़िया। अलोंसो कहता है कि कुछ तो अजीब है यहाँ पर, अननेचुरल इवेंट्स हो रहे हैं, पता नहीं क्या क्या हो रहा है। अच्छा ये बताओ तुम यहाँ तक कैसे पहुँचे? बोट्समैन कहता है कि हम लोग तो सो रहे थे, सो गए थे सभी लोग, लेकिन फिर एकदम से अजीब अजीब आवाज़ें आने लगीं, दहाड़ने की आवाज़ें, ज़ोर की चिल्लाहटें आने लगीं, गरजने की आवाज़ें आने लगीं और इन सब अजीब अजीब आवाज़ों से हम उठ गए। उठकर हमने देखा कि हमारा जहाज़ तो बिल्कुल ठीक है। फिर हम लोगों ने अपने सेंसेस को खो दिया और हमें नहीं पता कि यहाँ पर हम लोग कैसे आ गए। Ariel Prospero से कहता है कि सर क्या मैंने बिल्कुल ठीक करा? Prospero कहता है तुमने बहुत अच्छा काम किया है, परफेक्ट काम किया है एकदम, तुम्हें बहुत जल्द आज़ादी मिल जाएगी। अलोंसो कहता है कि ये तो बहुत अजीब बात है, ये कैसे हो सकता है, मेरे तो समझ नहीं आ रहा, मेरे तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये हो क्या रहा है। हमें किसी ओरेकल को बताना पड़ेगा सारा मामला। ओरेकल कहते हैं जो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में बहुत अच्छी नॉलेज रखता है, बहुत स्मार्ट होता है और उससे एडवाइस ली जाती है। Prospero कहता है कि आप ज़्यादा टेंशन मत लो, जब टाइम सही होगा तो मैं आपको सब कुछ बता दूंगा, सब कुछ समझा दूंगा। अभी तो फ़िलहाल आप इंजॉय करो, खुशी का मौका है, खुशी मनाओ। Prospero Ariel से साइड में जाकर कहता है कि Caliban को भी बहुत मज़ा चखा दिया है हम लोगों ने, उनको भी फ्री कर दो। थोड़ी देर के बाद में Ariel ट्रिंकिलो, स्टेफन और Caliban को ले आता है आज़ाद करके। ये लोग Prospero के चुराए हुए कपड़े पहने हुए होते हैं और इनके सामने सभी लोग खड़े होते हैं। ट्रिंकिलो कहता है कि मुझे तो यकीन नहीं हो रहा अपनी आंखों के ऊपर, सभी लोग यहाँ पर हैं और ज़िंदा हैं। Caliban कहता है कि कितनी खूबसूरत स्पिरिट्स हैं। दरअसल Caliban ने भी सिर्फ Miranda और Prospero को देखा था इंसानों में, तो वो भी जब इतने सारे इंसानों को देखता है तो कहता है कितनी खूबसूरत स्पिरिट्स हैं, मेरे मास्टर Prospero कितने अच्छे लग रहे हैं, मुझे डर है कि अब मेरे मास्टर Prospero मुझे सज़ा देंगे। सेबेस्टियन Caliban को देखकर हंसने लगता है और कहता है ये क्या है अजीब सी चीज़? एंटोनियो, क्या हम इस चीज़ को पैसों से ख़रीद सकते हैं? अगर पैसों से ख़रीद सकते हैं तो हम इसे अपने शहर में लेकर चलते हैं और बहुत ही अजीब सी चीज़ है ये तो, मैंने तो कभी ऐसी चीज़ नहीं देखी। एंटोनियो कहता है कि हाँ ये तो बहुत अजीब है, मछली जैसा लग रहा है और इसकी बहुत अच्छी मार्केटिंग हो सकती है, बिजनेस कर सकते हैं हम लोग। Caliban को सब लोग बहुत हैरानी से देख रहे होते हैं। तो Prospero सबको Caliban के बारे में बताता है। Prospero कहता है कि ये एक मॉन्स्टर है जिसकी माँ चुड़ैल थी, बहुत पावरफुल चुड़ैल थी जो चांद को और तूफान को कंट्रोल कर सकती थी। और इन तीनों बास्टर्ड्स ने, स्टेफेनो, ट्रिनकिलो और Caliban ने, इन तीनों ने मिलकर मुझे मारने का प्लान बनाया था। इनमें से स्टेफेनो और ट्रिनकिलो तो आपके ही आदमी हैं, आप लोग बेहतर जानते होंगे, और ये तीसरा मॉन्स्टर Caliban मेरा गुलाम है। Caliban बहुत डर जाता है और वो सोचता है कि Prospero को तो सब कुछ पता लग गया है कि मैंने कैसे उसको मारने का प्लान बनाया था, उसे तो सब पता लग गया, तो अब ये मुझे बहुत ज़्यादा टॉर्चर करेगा और टॉर्चर कर करके मुझे जान से मार देगा। अलोंसो कहता है अच्छा तो ये स्टेफेनो है, मेरा शराबी नौकर। सेबेस्टियन कहता है कि इसने यहाँ पर भी शराब पी रखी होगी, यहाँ पर इसको शराब कहाँ से मिल गई? अलोंसो कहता है हाँ, और ट्रिनकिलो ने भी शराब पी रखी है। ट्रिनकिलो बताओ हमें, तुम्हें यहाँ पर शराब कहाँ से मिली? ट्रिनकिलो शराब के नशे में कहता है कि मैं बहुत गम में था, बहुत दुखी था, परेशान था, और शराब पीकर कम से कम मेरा गम तो कम हो गया। सेबेस्टियन स्टेफेनो से पूछता है कैसे हो, ठीक हो? Prospero बताता है कि ये जनाब इस आइलैंड के राजा बनना चाहते थे। स्टेफेनो कहता है कि अगर मैं इस आइलैंड का राजा बन जाता तो बहुत दुखी राजा बनता, खुश नहीं रह पाता। अलोंसो Caliban की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि ऐसी अजीब चीज़ मैंने आज तक कभी नहीं देखी ज़िंदगी में। Prospero कहता है कि Caliban जितना घिनौना दिखता है उतने ही घिनौने इसके मैनर्स भी हैं। जाओ Caliban, मेरे कमरे में जाओ और अपने साथियों को भी साथ में लेके जाओ, और अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें माफ़ कर दूं तो फिर मेरे कमरे की अच्छे से सफाई करो। Caliban कहता है जी सर, अभी करता हूँ बढ़िया करके सफाई, और मुझे उम्मीद है सफाई के बाद आप मुझे माफ़ कर देंगे। कितना स्टूपिड था मैं जो इस शराबी को गॉड समझ बैठा और इसकी पूजा करने लगा। Prospero कहता है कि अब ज़्यादा बातें मत करो, जाओ जल्दी काम करो। अलोंसो कहता है कि जो लगेज तुम्हारे पास में है वहीं पर रख दो इसे जहाँ से तुम्हें मिला था। सेबेस्टियन कहता है कि ज़रूर इन्होंने चुराया होगा ये। इसके बाद Caliban, स्टेफेनो और ट्रिनकिलो वहाँ से चले जाते हैं। Prospero कहता है कि मैं आप सभी लोगों को इनवाइट करता हूँ कि आप मेरे गरीब घर में आराम करें, आज रात यहीं पर गुजारें, आराम करें यहाँ पर, और मैं आपको कुछ कहानियाँ भी सुनाऊंगा। कहानियाँ सुनकर आपका अच्छा टाइम पास हो जाएगा। मैं आपको अपनी लाइफ की कहानी बताऊंगा, कैसे मैं इस आइलैंड के ऊपर आया और कैसे मैंने सरवाइव किया, और फिर सुबह हम लोग जहाज़ में बैठकर नेपल्स चलेंगे।
नेपल्स में जाकर Miranda और फर्डिनेंड की शादी को देखेंगे और फिर मैं नेपल्स से मिलान वापस चला जाऊंगा और मिलान में अपनी मौत का इंतज़ार करूंगा, क्योंकि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ। अलोंसो कहता है कि मैं तो मरा जा रहा हूँ तुम्हारी स्टोरी जानने के लिए। Prospero कहता है कि मैं आपको एक एक डिटेल बताऊंगा। Prospero Ariel से कहता है कि मैं अब पूरे समुंदर को शांत कर दूंगा और ऐसी हवा चलाऊंगा कि ये लोग जल्द से जल्द नेपल्स वापस पहुंच जाएंगे। Ariel, मेरे बच्चे, ये तुम्हारा काम है, इन सभी को सही सलामत अच्छे से इनके घर वापस पहुंचाने का, और ये तुम्हारा आखिरी काम है। इसके बाद तुम हवा की तरह आज़ाद हो जाओगे। अलविदा Ariel. और इसी के साथ हमारा act 5 scene 1 ख़त्म हो जाता है। इसके बाद है एपिलॉग। एपिलॉग एक आफ्टरवर्ड होता है जो कहानी के लास्ट में लिखा जाता है, जब कहानी ख़त्म हो जाती है तब लिखा जाता है। तो एपिलॉग में Prospero बताता है कि अब मेरा जादू ख़त्म हो चुका है, अब मैं एक आम बूढ़ा इंसान बन चुका हूँ और अब मैं बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी हड्डियों में ताकत नहीं बची। अब तुम सबके पास में ये ताकत है कि मुझे नेपल्स में जाने से रोक दो, यहीं पर इस आइलैंड पर रहने दो, तुम सब में बहुत ताकत है और मैं एक बूढ़ा कमज़ोर इंसान हूँ, मैं बहुत कमज़ोर हो चुका हूँ, अब मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं बची कि तुम्हें रोक सकूँ। लेकिन मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मुझे प्लीज़ मत रोकना, मुझे जाने दो नेपल्स वापस, मुझे माफ़ कर दो और मैं अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता हूँ और मुझे मेरे शहर नेपल्स वापस जाने दो। और इसी के साथ हमारा drama ख़त्म हो जाता है। The tempest की प्लेलिस्ट सभी स्टूडेंट्स के साथ में शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।